दोस्तों, राजनीति विज्ञान जैसे बेहतरीन विषय के लिए मैं करण चौधरी लेकर आ रहा हूं डेली क्लासेस। मैं आपको पढ़ाऊंगा पॉलिटिकल थिंकर, पॉलिटिकल थॉट और आईजीपी, भारतीय शासन और राजनीति के साथ कंपैरेटिव पॉलिटिक्स, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के बहुत सारे टॉपिक मैं आपको समझाऊंगा, कैसे पढ़ना होगा लोक प्रशासन के विभिन्न आयाम। मेरी कक्षाओं में आपको डेली क्लासेस मिलेंगी, आपको प्रॉपर तरीका से नोट्स मिलेंगे, आपको बुक्स का सजेशन हम प्रोवाइड करेंगे, कौन सी पुस्तक आपके लिए बेहतरीन होगी। प्यारे साथियों, ये क्लासेस आपके लिए उपयोगी रहेंगी यूजीसी नेट के लिए, टीजीटी एग्जाम के लिए, पीजीटी एग्जाम के लिए, राजस्थान फर्स्ट ग्रेड एग्जाम के लिए। आप सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाएं जिनमें राजनीति विज्ञान जैसा विषय पूछा जाता है, आप इन कक्षाओं का आनंद ले सकते हैं। ये सभी कक्षाएं हमारी यूट्यूब चैनल पर कंडक्ट होती हैं। मैं हूं करण चौधरी और मैं पिछले चार साल से राजनीति विज्ञान पढ़ा रहा हूं। मैं आपको राजनीति विज्ञान में बनाऊंगा महारथी। आप जान पाएंगे कंपैरेटिव पॉलिटिक्स के विभिन्न आयाम, वर्तमान भारत की राजनीति में कैसे चलती हैं सरकारें, क्या होता है शासन में, ये सभी चीजें मैं आपको प्रोवाइड करूंगा राजनीति विज्ञान में। तो आप हमारी कक्षाओं के साथ जुड़ना मत भूलिए। सभी के सभी साथी आइए और हमारे चैनल को ज्वाइन कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, तो जुड़ना मत भूलिए मेरे साथ। बाय बाय, जय Hind. Hello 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 hello, आवाज आ रही है भाई मेरी? आवाज आ रही है? चलो बहुत बढ़िया। चलो आज पढ़ेंगे जॉन लॉक। देखो जॉन लॉक ने एक बहुत अच्छा विचारक है। John Locke Political Thinker है और ये कैसा ही उदारवादी विचारक है, यानी लिबरल पॉलिटिकल जो थॉट है उसका सबसे इंपॉर्टेंट विचारक है जॉन लॉक। थोड़ा फास्ट इसे कवर करते हैं। देखो जॉन लॉक जो है इसके बारे में दो तीन चीजें जानने की कोशिश करो। पहली बात तो जॉन लॉक का जो जन्म है ये 1632 में हुआ था इंग्लैंड में, यानी कि जॉन लॉक इंग्लैंड का थिंकर है। पहली बात तो आपके दिमाग में क्लियर रहे कि जॉन लॉक कहाँ का विचारक है, तो जॉन लॉक इंग्लैंड का विचारक है, ये इंग्लैंड का विचारक है। मोहम्मद नदीम अंसारी जी क्या हाल है आपका? इंग्लैंड का विचारक है। जॉन लॉक उदारवाद का जनक कहा जाता है। देखो जॉन लॉक का जन्म हुआ 1632 में, इसके बाद 1688 में इंग्लैंड में गौरवशील क्रांति हुई थी। तो 1688 की जो गौरवशील क्रांति थी, उस गौरवशील क्रांति में मेन जो पार्टिसिपेट जो हुआ इसके साथ हुआ, इसके सामने हुई। तो गौरवशील क्रांति का एक प्रकार से आप ये कह सकते हैं उस क्रांति की जो पैदाइश है वो जॉन लॉक है। तो जॉन लॉक को गौरवशील क्रांति की पैदाइश के नाम से भी जाना जाता है। तो जॉन लॉक बड़ा अच्छा सा विचारक है। कहाँ होगी क्लास, कहाँ पर क्लास लाइव है, ठीक है।
पेड बैच में बेटा। तो ये बहुत ही अच्छा विचारक है जॉन लॉक। क्लियर भाई राजेश जी? चलो आ जाओ। अब पूछा जाता है कि इसका जन्म इंग्लैंड में हुआ, उदारवाद का पिता क्यों है? देखो जब गौरवशील क्रांति हुई तो गौरवशील क्रांति के समय पर जब क्रांति हुई तो उसमें क्या हुआ, जनरली क्रांति कब होती है? जब किसी का एक पर एकाधिकार हो, एकाधिकार को समाप्त करने के लिए क्रांति होती है, ठीक है। एकाधिकार हो, एकाधिकार को समाप्त करने के लिए क्रांति की समस्या सामने आती है। तो इसी प्रकार से यहाँ पर एकाधिकार था और एकाधिकार को समाप्त करने के लिए क्रांति की समस्या यहाँ पर सामने आई। तो आप ये कह सकते हैं कि जो गौरवशील क्रांति थी उस गौरवशील क्रांति को समाप्त करने के लिए इस एकाधिकार की समस्या सामने आई थी, ठीक है। देखो तो गौरवशील क्रांति क्यों हुई, क्रांति के पीछे कारण क्या क्या होते हैं? जब भी कोई क्रांति होती है तो क्रांति के पीछे क्या कारण होता है? या तो किसी एक दल का एकाधिकार होगा, एक दल का एकाधिकार यानी कि एक पार्टी है उसका एकाधिकार है, उसी का वर्चस्व है, तब क्रांति की समस्या आएंगी। एक दल का एकाधिकार होगा तब क्रांति की समस्याएं आएंगी। या हो सकता है कि जब कोई आ, समाज में असमानता हो, समाज में क्या होगा, असमानता होगी, असमानता यानी कि लिबरलिज्म नहीं होगा, समाज में असमानता होगी। जब असमानता आएगी तब क्रांति की समस्या आएगी। समाज में एकता मतलब एक प्रकार से आप कह सकते हैं न्याय नहीं होगा तब क्रांति की समस्याएं आएंगी। तो यही सारी समस्याएं चल रही थी। इन्हीं सारी समस्याओं की वजह से 1688 में गौरवशाली क्रांति हुई और क्रांति के पीछे कई सारे कारण थे। उसी क्रांति के समय पर जो है एक्टिव रहा, कौन एक्टिव रहा, तो वो रहा आपका जॉन लॉक। तो आप कई बार पूछा जाता है कि जॉन लॉक क्या थे, तो जॉन लॉक क्रांति के समय पर ही पैदा हुए थे, 1632 में पैदा हुए और 1688 में क्रांति हो गई थी। तो क्रांति का प्रभाव इनके ऊपर देखने को आपको अच्छे प्रकार से मिलेगा, ठीक है। जॉन लॉक उदारवाद के पिता थे। देखो लिबरलिज्म के फादर कहे जाते हैं जॉन लॉक। इसके पीछे कारण क्या है? गुड इवनिंग भाई, good evening to all of you. उदारवाद के जनक क्यों कहे जाते हैं जॉन लॉक? इसके पीछे कारण है जॉन लॉक ने उधर लिबरलिज्म के विचार दिए, यानी कि जॉन लॉक का जो विचार था, इसका विचार था उदारवादी विचार, लिबरल विचार। और लिबरल विचार क्या होता है? तो इसका विचार उदारवादी विचार था। और उदारवादी विचार होता है ऐसा विचार जिसमें उदारता हो, यानी लिबर्टी हो, स्वतंत्रता हो, समानता हो, न्याय हो, ऐसे विचारों को उदारवादी विचार कहते हैं। तो जॉन लॉक उदारवादी विचारक थे, लिबरल विचारक थे। लिबरल का मतलब होता है ऐसा आदमी मेरे प्यारे भाइयों जो क्या करे, जो चीजों को बहुत साधारण तरीका से देखे, लिबरल, उदारवादी। जैसे आपने देखा कि वर्तमान समय में कांग्रेस पार्टी उदारवादी पार्टी है और बीजेपी पार्टी थोड़ी सी रिजिड पार्टी है। उदारवाद का मतलब होता है ऐसी पार्टी या ऐसा व्यक्ति जो चीजों को साधारण कर दे, आसान कर दे, लिबरल कर दे, यानी कि लिबर्टी, फ्रीडम, जिसके अंदर लिबरलिज्म का भाव हो, फ्रीडम का भाव हो, उसे आप उदारवाद के नाम से जानते हैं, उसे आप नाम देते हैं कि उदारवाद है, उसको आप नाम देते हैं लिबर्टी। ये बात आपकी समझ में आ रही है?
तो जॉन लॉक उदारवाद के पिता थे और जॉन लॉक को आप अधिकारों के सिद्धांत के जन्मदाता कहते हो। देखो जो क्यों कहते हैं, क्योंकि उदारवाद में होती अधिकार है। मेरे भाई उदारवाद का मतलब क्या है, आप एक बात समझिए। जो लोग कहते हैं लव मैरिज करो, तो लव मैरिज क्या है? जो लोग कहते हैं लव मैरिज करो, जो लोग कहते हैं आपका जो अधिकार है उसका प्रयोग करो, व्यक्ति की स्वतंत्रता, वही तो उदारवाद है। भाई उदारवादी क्या है? उदारवादी कहते हैं किसी के ऊपर अटैक मत करो, प्यार करो, सम्मान करो, न्याय करो, समानता करो, व्यक्ति की स्वतंत्रता के विचार को अधिक भावना देते हैं। यानी आप है, अब आपको किसी लड़की से मोहब्बत हो गई तो उदारवादी कहेगा कि इनका अधिकार है, तो व्यक्ति की स्वतंत्रता में अधिकार का भाव छुपा होता है। भाई बात सही है कि नहीं है? अगर आप व्यक्ति की स्वतंत्रता करोगे तो उसमें अधिकार का भाव छुपा रहेगा। तो आप सिंपल भाषा में समझिए कि जॉन लॉक एक उदारवादी विचारक हैं जो कि बात करते हैं अधिकारों के सिद्धांत के जन्मदाता हैं, अधिकारों के बारे में बात करते हैं। जॉन लॉक पर किसका प्रभाव पड़ा? तो जॉन लॉक पर रिचर्ड हुकर की रचना, इसे कहते हैं आप एक्लेसिटिकल पॉलिटी। आप इसे छोड़ दीजिए, कोई प्रभाव नहीं है। एक्चुअली जॉन लॉक के जो पिताजी थे ना, वो राजनीतिज्ञ थे। जॉन लॉक के पिताजी भी राजनीतिज्ञ थे, उस समय के पार्लियामेंट्रियन हुआ करते थे इनके पिताजी। तो जॉन लॉक पे प्रभाव था इन चीजों का, तो जॉन लॉक पे इनका प्रभाव था, तो जॉन लॉक इन कार्यों को किया करते थे उसी अंदाज में, ठीक है। तो जॉन लॉक को अधिकारों का जन्मदाता कहते हैं और उदारवाद का जनक कहते हैं। तो जैसे आपने पढ़ा प्राकृतिक अधिकार, तो प्राकृतिक अधिकारों का जन्मदाता जॉन लॉक को ही माना जाता है। तो अब आप उदारवादियों के बारे में जब पढ़ेंगे तो हर उदारवादी अधिकारों की बात करेगा, कोई भी ऐसा उदारवादी नहीं होगा जो अधिकारों के बारे में बात ना करे। हर उदारवादी अधिकारों के बारे में बातचीत करेगा, उसी में से एक आपके जॉन लॉक आपको देखने को मिलते हैं। चलिए अगला वाला, जॉन लॉक की सबसे प्रसिद्ध पुस्तक टू ट्रीटीज ऑफ गवर्नमेंट है, सबसे प्रसिद्ध पुस्तक है। सोलह सौ नवासी में इसने लिखी थी। जब सोलह सौ अट्ठासी में गौरवशील क्रांति हुई, उसके बाद जॉन लॉक ने एक पुस्तक लिखी जिसका नाम है टू ट्रीटीज और गवर्नमेंट। ये सोलह सौ अट्ठासी की क्रांति के बाद सोलह सौ नवासी में पुस्तक लिखी गई थी two treatise on government. John Locke को सामान्य बुद्धि का दार्शनिक माना जाता है। सामान्य बुद्धि का दार्शनिक का मतलब है कि इसकी जो बुद्धि है वो सामान्य रहती है, जनरल बिल पे बात करता है। तो आप सामान्य बुद्धि का दार्शनिक कहते हैं, बहुत ज्यादा उल बुजुल नहीं कहता। ये व्यक्ति की स्वतंत्रता को अधिक महत्व देता है, कहता है व्यक्ति सबसे इंपॉर्टेंट है। तो जॉन लॉक व्यक्ति आधारित विचारक है और ये इसकी किताब है टू ट्रेटीज ऑन गवर्नमेंट, ये सबसे फेमस किताब है, तो कई बार एग्जाम में पूछी जाती है। जॉन लॉक ने अपनी पुस्तक सोलह सौ अठासी गौरवशील क्रांति का समर्थन किया है, बिल्कुल समर्थन किया है। और क्रांति कब होती है भाई? इसने कहा क्रांति इसीलिए हुई है क्योंकि व्यक्तियों के साथ क्या हो रहा है, न्याय नहीं हो रहा।
तो न्याय को करना ये एक पॉइंट है कि न्याय करो। दूसरी चीज ये कहता है कि भैया क्रांति हो रही है, न्याय नहीं हो रहा, क्रांति हो रही है, लोगों के साथ समानता का व्यवहार नहीं किया जा रहा, तो समानता का व्यवहार होना चाहिए। और व्यक्ति की स्वतंत्रता पर ध्यान देने की बात करता है जॉन लॉक। तो उसी प्रकार से आप जॉन लॉक को देख सकते हैं, कहता है व्यक्ति की स्वतंत्रता जो है उसको आप बढ़ाइए, इसीलिए इसने गौरवशील क्रांति का समर्थन किया। तो कई बार पूछा जाता है कि इंग्लैंड की गौरवशील क्रांति से निकलने वाले विचारक कौन है, तो जॉन लॉक है। उदारवाद के जनक कौन है, तो जॉन लॉक है। एक बात आपको पता है उदारवाद क्या होता है? उदार मतलब लिबरल, यानी कि आदमी को अधिक स्वतंत्रता प्रदान करने वाला विचार ही उदारवाद है। मैंने क्या कहा? आदमी के अधिक स्वतंत्रता प्रदान करने वाला विचार ही उदारवाद है। ऐसा विचार जो व्यक्ति को अधिक स्वतंत्रता प्रदान करे उसे आप उदारवाद के नाम से जानते हैं। ठीक है, आदमी को स्वतंत्रता प्रदान करने वाला जो विचार है उसको आप उदारवाद के नाम से जानते हो। तो दैट इज कॉल्ड उदारवाद, उसे आप लिबरलिज्म के नाम से जानते हो। देखो दार्शनिक विचार, पॉलिटिकल फिलोसफिकल थॉट, अब ये इसके जन्म के बारे में होगी सारी चीजें कि इसका जन्म क्या हुआ, इसने क्या क्या कार्य किए, सिंपल सी बात। अब जॉन लॉक के दार्शनिक विचार क्या है, एक जरा कॉपी पर हेडिंग डालिए, जॉन लॉक के दार्शनिक विचार। कॉपी पर हेडिंग डालिए और लिखिए जॉन लॉक के दार्शनिक विचार। कॉपी पर हेडिंग डालिए और लिखिए जॉन लॉक के दार्शनिक विचार। इसके दार्शनिक विचार क्या है, लिखिए। उनके दार्शनिक विचार an essay on concerning human understanding में दिए। ये किताब है, जॉन लॉक की एक बुक है जिसका नाम है an essay concerning human understanding, John Locke की बुक है। इसमें जॉन लॉक के दार्शनिक विचार दिए गए। बिना विचारों के ज्ञान असंभव है, परंतु विचार न सत्य न सत्य, वे केवल आकृति रूप है। जॉन लॉक का स्टेटमेंट है, मैं समझाऊंगा। विचारों के पूर्व मानव मस्तिष्क कोरे कागज के समान है जिस पर अनुभव समस्त विचारों को लिखता है। अब मेरी बात को समझने की कोशिश कीजिए। देखो ये जो जॉन लॉक है विचारवादी विचारक है। विचारवादी विचारक कैसे? देखो विचारवादी विचारक क्या कहते हैं, जो उदारवादी विचारक है विचारवादी विचारक होते हैं। कैसे? आपके मन में आया कि आपका मन कर रहा है कि आपको मिठाई खानी है, अब आपके मन में आया, उदारवादी विचारक कहते हैं कि जो आपके मन में आया वो आपको कर देना चाहिए। आपके मन में आया कि लड़की बड़ी अच्छी है, इसके साथ मुझे प्रेम विवाह करना है, तो आपको कर लेना चाहिए। आपके मन में आया कि आज मेरा कपड़ा पहनने का मन नहीं कर रहा है, तो नहीं करना, नहीं पहनने चाहिए कपड़े। तो उदारवादी विचारक जो होते हैं ये विचारों को महत्व देते हैं, और ये कहता है कि जो व्यक्ति के मन में विचार आया है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये कहता है कि जो विचार, बिना विचारों के ज्ञान असंभव है, परंतु विचार न सत्य न सत्य, वे केवल आकृति रूप है, वो सिर्फ आते हैं। विचार से पूर्व मानव मस्तिष्क कोरे कागज के समान है जिस पर अनुभव समस्त विचारों को लिखता है। कहता है कि बिना विचारों के मानव मस्तिष्क बेकार है।
अब विचारों की पूर्ति करना ही मानव का परम धर्म है, ठीक है। तो यानी जो विचार आ रहा है वो गलत नहीं आ रहा है। किसी के मन में कोई विचार आया, किसी के मन में किसी प्रकार का कोई विचार आया, गंदा आया, अच्छा आया, जॉन लॉक कहते हैं किसी के मन में जो विचार आ रहा है वो अच्छा आ रहा है, कोई भी विचार खराब विचार नहीं है। जॉन लॉक हर विचार को अच्छा विचार मानते, तो दार्शनिक विचार इनके इस प्रकार से है, ठीक है। तो एक लाइन में आप लिख सकते हैं कि जॉन लॉक, लिखिए जॉन लॉक, आप लोग लिखिए जरा, जॉन लॉक विचारों के आधार को, जॉन लॉक विचारों के आधार को अधिक महत्व देते हैं। जॉन लॉक विचारों के आधार को अधिक महत्व देते हैं। जॉन लॉक विचारों के आधार को अधिक महत्व देते हैं, अधिक महत्व देते हैं, विचारों को अधिक महत्व देते हैं। बात आती है अनुभववाद की। देखो इंपीरियलिज्म एक प्रकार से विचार है। जॉन लॉक को अनुभववादी ज्ञान मीमांसा में ब्रिटिश दार्शनिक तथा विचारक थे। इसका मतलब क्या होता है? An essay on concerning human understanding नामक रचना लिखी। अनुभववादियों के अनुसार व्यक्ति का समूचा ज्ञान अनुभव पर आधारित है, जो पांच ज्ञानेंद्रियों द्वारा प्राप्त होता है। समझने की कोशिश करिए एक्चुअली पॉइंट क्या है, क्या कहना चाहते हैं, मैं आपको समझाता हूं। देखो जॉन लॉक का जो अनुभववादी ज्ञान मीमांसा, जॉन लॉक का समस्त जो विचार है वो अनुभववाद पर आधारित है। तो जॉन लॉक अनुभववादी ब्रिटिश दार्शनिक और विचारक थे। अनुभववाद का मतलब क्या होता है? एक्सपीरियंस से ज्ञान लेना। यानी कि एक तो हो गया कि आपने ज्ञान प्राप्त कर लिया पढ़ लिख के, एक हुआ आपको अनुभव पर आधारित पांच ज्ञानेंद्रियों द्वारा जब ज्ञान की प्राप्ति होती है, यानी कि आपने देखकर, सूंघकर, बोलकर पांच ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से किसी व्यक्ति ने जब ज्ञान की प्राप्ति की तो उसे आप अनुभववाद के नाम से जानते हैं। जॉन लॉक अनुभववादी ज्ञान मीमांसा के ब्रिटिश दार्शनिक तथा विचारक थे, यानी अनुभववाद पर अधिक विश्वास करते थे, ठीक है, चीजों को सुनने में, सोचने में। तो अनुभववादी ज्ञान मीमांसा क्या है पहले ये समझो। देखो कुछ ऐसे विचारक हैं जो अनुभव पर विश्वास करते हैं, एक्सपीरियंस पे, यानी ज्ञान कई प्रकार से आता है। तो अनुभववादियों का जो विचार है वो एक्सपीरियंस पे बेस्ड है। ये कहते हैं कि कोई भी चीज जब प्राप्त की जाती है तो एक्सपीरियंस से प्राप्त की जानी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मैं किताब पढ़ रहा हूँ, किताब पढ़ के मुझे ज्ञान प्राप्त हुआ। एक बार जैसे मैं यूपी में पॉलिटिकल चुनाव हुआ, तो मैं भी चुनाव में गया तो मेरे सामने इलेक्शन कंडक्ट हुआ, मैंने बहुत सारी राजनीतिक पार्टियों के साथ समर्थन मतलब मैंने सर्वे किए, मुझे गोरखपुर भेजा गया, सर्वे हुआ, अभी शपथ समारोह होगा, उससे पहले मंत्रिपरिषद चल रहा है, उसमें मुझे पार्ट बनाया गया है, मतलब मैं उसके अंदर खुद मतलब बड़ी अच्छी तरीके से इन्वॉल्व हुआ यूपी गवर्नमेंट के, मतलब जो भी इनका सिस्टम चल रहा था बीजेपी का। तो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से मैंने इस चुनाव के अंदर अनुभववाद प्राप्त किया, यानी कि मैंने प्रैक्टिकल नॉलेज गेन की। एक होता है आप जो लोग उसे पढ़ेंगे तो वो उनको लगेगा कि जो न्यूज़ में चल रहा है, कैमरा में चल रहा है कि जातिवाद आधारित चुनाव हुआ, वोट आधारित चुनाव हुआ, ये अलग प्रकार की बात है उनकी। एक होता है कि आपने पांचों ज्ञानेंद्रियों के द्वारा उपयोग करके ज्ञान की प्राप्ति की, देख के, सुन के, छू कर, सोच कर, पांचों ज्ञानेंद्रियों से आपने ज्ञान की प्राप्ति की। जैसे मेरी आंखें हैं तो देख रही हैं, कान है तो सुन रही है, मुंह है तो बोल रहा है, हाथ पैर है तो छू रहे हैं। तो मैंने पांचों ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से जब ज्ञान की प्राप्ति की तो आप इसे कहते हैं बेसिकली अनुभववाद। जब आपने खुद इन्वॉल्व होकर ज्ञान की प्राप्ति की तो आप इसे अनुभववाद कहते हैं, यानी कि इम्पिर जो है इम्पिरिज्म कहते हैं, कभी-कभी इसको इंपीरियलिज्म भी कहते हैं। तो ये अनुभववाद के ऊपर जॉन लॉक ने ऐसे कंसर्निंग ह्यूमन अंडरस्टैंडिंग नाम की रचना लिखी। कई बार पूछी जाती है कि जॉन लॉक किसको सपोर्ट करते हैं, तो जॉन लॉक अनुभववादी ज्ञान मीमांसा को सपोर्ट करते हैं। अनुभववादियों के अनुसार व्यक्ति का समूचा ज्ञान अनुभव पर आधारित है, जो पांच ज्ञानेंद्रियों द्वारा प्राप्त होता है। लॉक के शब्दों में कहें तो लॉक ने बुद्ध बुद्धवादियों को जन्मदाता जन्मजात सहज प्रत्यय के सिद्धांत का खंडन किया है। यानी कि देखो, जॉन लॉक एक बात कहता है, जॉन लॉक का एक स्टेटमेंट था कि कोई भी आदमी जन्म से जो है ज्ञानी पैदा नहीं होता, बुद्धिवादी वाला पैदा नहीं होता। जो भी व्यक्ति बुद्धि बुद्धिमत्ता वाला बनता है वो अनुभव के आधार पर बनता है। जो भी व्यक्ति पैदा होता है तो उसे अनुभव मिलता है, तब वो बुद्धिमान व्यक्ति बनता है, तब वो व्यक्ति बुद्धिमान बनता है। यानी कि जॉन लॉक कहता था कोई व्यक्ति जन्म से कोई बुद्धिमान पैदा नहीं होता। जॉन लॉक का स्टेटमेंट है कि intellectual are never born, intellectual are made from their experience. यानी कि जब भी कोई व्यक्ति पैदा हुआ, उसको बहुत ज्ञान है, बुद्धि है, तो वो जन्म से पैदा नहीं हुआ कि जन्म से पैदा उसके अंदर ज्ञान आ गया। तो कहता है कि उसको यहीं पर प्राप्त होता है, सारी चीज यहीं पर बनती है, यहीं पर बन के तैयार होता है। जॉन लॉक बुद्धिवादियों की इस मान्यता का खंडन करते हैं कि लॉक के अनुसार हमारा समस्त ज्ञान इंद्रिय अनुभव से प्राप्त होता है। समझ में बात आ रही है? जो बुद्धिवादी होते हैं वो कहते हैं कि भाई ज्ञान जो है व्यक्ति के जन्म के साथ आता है, ऐसे आता है, वैसे आता है। जॉन लॉक कहता है नहीं, समस्त जो ज्ञान प्राप्त होता है वो इंद्रियों के अनुभव से प्राप्त होता है। तो अनुभववाद के विचार को जॉन लॉक ज्यादा समर्थन करता है। तो आपको दो लाइन लिखनी है कि जॉन लॉक अनुभववाद के विचार को स्वीकृत करता है। जॉन लॉक के अनुसार व्यक्ति अनुभव से ज्ञान की प्राप्ति करता है। जॉन लॉक ने अनुभववाद को अपनी पुस्तक an essay concerning human understanding में भली भांति लिखा है। बस खत्म, यही होता है अनुभववाद। इसे कहते हैं आप इंपीरियलिज्म, अनुभववाद। पितृसत्तात्मक राज्य का खंडन। देखो एक बात समझो, पितृसत्तात्मक राज्य का खंडन जो है पूछा जाता है कि पैट्रियार्कल स्टेट को इन्होंने सपोर्ट किया कि नहीं किया। तो अगला जो टॉपिक है वो यही है। देखो जो भी व्यक्ति उदारवादी होगा वो कहीं पितृसत्तात्मक सपोर्ट को मानेगा ही नहीं। उदारवादी, क्योंकि उदारवादी हमेशा लिबर्टी की बात करते हैं, अधिक स्वतंत्रता की बात करते हैं, और वो हमेशा ये कहते हैं कि आदमी को अधिक से अधिक लिबर्टी मिलनी चाहिए, अधिक से अधिक स्वतंत्रता मिलनी चाहिए, वो इसके बारे में बात करते हैं। यानी कि वो कभी ये नहीं कहते किसी आदमी को रोको, किसी आदमी को रोक कर रखो, वो हमेशा लिबर्टी की बात करते हैं। ठीक है, तो लिबर्टी की जो आदमी बात करेगा पितृसत्तात्मक समाज के खिलाफ होगा। भाई पितृसत्तात्मक समाज में क्या होता है? पापा जो कहते हैं वही होता है। पितृसत्तात्मक समाज क्या होता है? जिसमें हमेशा पितृसत्तात्मक का मतलब है फादर लीडिंग फैमिली, यानी जिस परिवार को पिताजी ने लीड किया उसे आप पितृसत्तात्मक समाज कहते हैं, फादर लीडिंग फैमिली। ठीक है, पितृसत्तात्मक समाज। तो जॉन लॉक ने प्राकृतिक अधीनता के सिद्धांत का खंडन किया, जिसका उल्लेख रॉबर्ट फिल्मर ने किया है। यानी कि वो पितृसत्तात्मक को मानता नहीं है। जॉन लॉक कहता है कि जिसमें पिता के द्वारा सपोर्टेड चीजें चले उसको मानता नहीं है। वो कहता है लिबर्टी दो ना यार आप। तो जितने भी उदारवादी विचारक हैं, जितने भी उदारवादी विचारक हैं, ये सारे के सारे उदारवादी जो विचारक होते हैं ये हमेशा ध्यान देते हैं किस पर, अधिक से अधिक स्वतंत्रता पर, लिबर्टी अधिक से अधिक हो। पितृसत्तात्मक समाज को ये स्वीकार कतई नहीं करते। तो ये आपका पहला हो गया। जॉन लॉक के अनुसार व्यक्ति पर राज्य का नियंत्रण व्यक्तियों की सहमति के बाद ही संभव है। जॉन लॉक कहता है कि व्यक्ति, जॉन लॉक के अनुसार व्यक्ति पर राज्य का नियंत्रण व्यक्तियों की सहमति के बाद ही संभव है। ये कहता है कि ऐसा नहीं कि कोई भी राज्य आके व्यक्ति पर नियंत्रण कर लेगा। हिमांशु कह रहा है नाइस सर, धन्यवाद। ये कहता है ऐसा नहीं हो सकता कोई व्यक्ति आके राज्य पे कंट्रोल कर लेगा, नियंत्रण कर लेगा। कहता है ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। देखो उदारवादी है, उदारवादी तो उदारवादी हमेशा ऐसी चीजों को मानती नहीं है। वो कहते हैं ना कोई बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ी स्वतंत्रता। ठीक है, वो कहते हैं कोई आपको रोक नहीं सकता, न राज्य आपको रोक सकता, न पुलिस आपको रोक सकती। व्यक्ति को सर्वोपरि मानते हैं और कहते हैं कि व्यक्ति की जो स्वतंत्रता है उसके लिए सब बने, राज्य व्यक्ति को स्वतंत्रता के लिए बनाए, व्यक्ति के अधिकारों की रक्षा करने के लिए राज्य नाम की चीज बनी है, ऐसा मानते हैं। ये कहते हैं सारी चीजें व्यक्ति को सपोर्टेड है, कुछ भी ऐसा नहीं है जो व्यक्ति के खिलाफ हो। तो ये कहते हैं व्यक्ति राज्य का नियंत्रण व्यक्तियों की सहमति के बाद ही संभव है। ऐसा नहीं हो सकता किसी व्यक्ति के ऊपर राज्य ने कंट्रोल कर लिया हो। ऐसा नहीं हो सकता कि राज्य किसी को कंट्रोल में ले ले। साफ कहते हैं कि कोई भी व्यक्ति राज्य पे कंट्रोल तभी कर सकता है जब व्यक्ति या राज्य व्यक्ति पे कंट्रोल तभी कर सकता है जब व्यक्ति चाहेगा। यानी योगी बाबा, मोदी बाबा मुझे कंट्रोल तब कर सकते हैं जब मैं चाहूंगा, मेरे बिना चाहे कोई मुझे कंट्रोल नहीं कर सकता, ये कहते हैं ये। तो राज्य को ये बोलते हैं कि भाई व्यक्ति पर राज्य का नियंत्रण व्यक्तियों की सहमति के बाद ही संभव है। जब तक व्यक्तियों की सहमति नहीं होगी राज्य पे कंट्रोल नहीं होगा। ये बात आपकी समझ में आई या नहीं आई? जब तक व्यक्तियों की सहमति नहीं होगी राज्य पे कंट्रोल नहीं होगा। ये बात आपकी समझ में आई या नहीं आई? समझ में आई। जॉन लॉक के अनुसार पिता का बच्चे पर नियंत्रण एवं राज्य का नागरिक पर नियंत्रण से अलग होता है। अब इसका मतलब क्या है? देखो, इसका मतलब है कि पिता का जो बच्चे पर नियंत्रण होता है वो राज्य पर नागरिक के नियंत्रण से अलग होता है। बहुत सारे विचारक कहते थे जिस प्रकार से बाप का अधिकार बच्चे पर है उसी प्रकार से राज्य का अधिकार नागरिक पर नागरिक पर है। जॉन लॉक कहता है नहीं, जॉन लॉक कहता है नहीं, जॉन लॉक कहता है ऐसा नहीं है। जॉन लॉक के अनुसार ऐसा बिल्कुल नहीं है। जॉन लॉक कहता है कि यार बाप की औलाद है बेटा, इसलिए उसका हक है, लेकिन राज्य जो है उसकी औलाद नागरिक नहीं है। जॉन लॉक कहता है नागरिकों के लिए राज्य का निर्माण किया गया है। जॉन लॉक कहता है कि नागरिकों के लिए राज्य का निर्माण किया गया है और नागरिकों के लिए राज्य का निर्माण किया गया है, न कि राज्य के बाद नागरिक बने हैं। कहता है कि नागरिक इंपॉर्टेंट है, अगर नागरिक है तो राज्य है। जॉन लॉक कहता है कि अगर नागरिक है तो राज्य है, अगर नागरिक नहीं है तो राज्य नहीं है। बात को समझिए। तो कहता है कि भाई नागरिकों के लिए राज्य है, राज्य के लिए नागरिक नहीं है। तो ये कहता है कि देखो बाप से बेटा बना उसका संबंध अलग है, पितृसत्तात्मक हो सकता है, बाप अधिक ज्यादा अधिनायकवादी हो सकता है, बाप बेटे को पीट सकता है, बाप बेटे को पिटाई कर सकता है, बाप बेटे को डांट सकता है, लेकिन राज्य और नागरिक का संबंध ऐसा नहीं है। नागरिक को राज्य न डांट सकता, न राज्य मार सकता, न राज्य उस पर किसी प्रकार की कार्रवाई कर सकता।
वो तब कर सकता है जब राज्य गलत, नागरिक गलत हो। तो ये कहता है कि नागरिक और राज्य के बीच का जो संबंध है वो पिता और पुत्र के संबंध से अलग है। सीधा प्रश्न मिलेगा यहाँ से, सीधा यूजीसी नेट में सीधे प्रश्न यहाँ से आपको देखने को मिलेंगे। जितनी बार भी यूजीसी नेट का पेपर हुआ है, पितृसत्तात्मक राज्य का लॉक खंडन करता है, यहाँ से एक विचार आपको देखने को मिलेगा। तो एक लाइन लिखिए कि लॉक, एक लाइन लिखिए, लॉक, जॉन लॉक पितृसत्तात्मक राज्य का खंडन करते हैं। एक लाइन लिखिए, जॉन लॉक पितृसत्तात्मक राज्य का खंडन करते हैं। जॉन लॉक पितृसत्तात्मक राज्य का खंडन करते हैं, ठीक है। और पिता का बच्चे पर नियंत्रण राज्य पर नागरिकों के नियंत्रण से अलग बताते हैं, और पिता पर बच्चों का नियंत्रण राज्य पर नागरिकों के नियंत्रण से अलग बताते हैं। राज्य पर नागरिकों के नियंत्रण से अलग बताते हैं। पिता पर बच्चे का नियंत्रण राज्य पर नागरिकों के नियंत्रण से अलग बताते हैं। राज्य पर नागरिकों के नियंत्रण से अलग बताते हैं। ठीक है बाबू, हाँ भाई, अरे हाँ या ना, बोलो प्यारे बच्चों, बात समझ में आई या नहीं आई? अरे बोलो ओ भाई, बात समझ में आई या नहीं आई? क्लियर और not clear? Good evening sir. Sir class की टाइमिंग छह बजे से ही रखिए, अभयकांत त्रिपाठी जी कह रहे हैं, वो अभयकांत त्रिपाठी जी रख लेंगे। अब देखो, अब आता है अगला विचार, अब आता है इसका अगला विचार। इसका अगला विचार क्या है, एक बार इसे जानने की पूरी पूरी कोशिश करो। देखो इसका अगला विचार क्या है, ठीक है, आइए बात करते हैं इसका अगला विचार क्या है। देखो राजेश, हाँ सर समझ में आ रहा है बेटा, बहुत सर, हाँ आ गया सर। प्राकृतिक अधिकार का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल राइट, ये जॉन लॉक के द्वारा दिया गया है, क्योंकि जॉन लॉक नेचुरल राइट का फादर है। याद रखना, एक क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है कि प्राकृतिक अधिकार का जनक कौन है, तो प्राकृतिक अधिकार का जनक जॉन लॉक है। तो प्राकृतिक अधिकार का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल राइट, ये जॉन लॉक के द्वारा दिया गया है। ठीक है, क्लियर? अरे हाँ या ना? प्राकृतिक अधिकार का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल राइट, ये दिया गया है।
तो प्राकृतिक दशा में मनुष्यों को तीन प्रकार के अधिकार हैं। प्राकृतिक दशा में मनुष्यों को तीन प्रकार के अधिकार हैं। एक तो जीवन का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार और संपत्ति का अधिकार। यानी कि जो प्रिंसिपल ऑफ नेचर राइट है, प्राकृतिक दशा में मनुष्य को तीन प्रकार के अधिकार प्राप्त हैं। यानी कि जो प्राकृतिक दशा है उसे मनुष्य को तीन प्रकार के अधिकार दिए गए। एक तो आता है जीवन का अधिकार, राइट टू लाइफ, एक आता है राइट टू लिबर्टी, एक आता है राइट टू प्रॉपर्टी। यानी कि सर मेरा एग्जाम है, आईआर का नोट हो दे दीजिएगा प्लीज, ठीक है। सारे नोट्स पॉलिटिकल साइंस के प्रोवाइड में करवा रहा हूं। तो वो लड़का से बात हुई आपकी टाइपिस्ट से होली के बाद, ठीक है। तो प्राकृतिक अधिकार का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल राइट। प्राकृतिक दशा में मनुष्य को तीन प्रकार के अधिकार प्राप्त है। एक तो जीवन का अधिकार प्राप्त है, स्वतंत्रता का अधिकार प्राप्त है और संपत्ति का अधिकार प्राप्त है। ये तीन प्रकार के अधिकार प्राप्त है, ठीक है। यानी कि मनुष्य के पास तीन प्रकार के अधिकार हैं। प्रकृति ने मनुष्य को तीन प्रकार के अधिकार दिए। देखो प्राकृतिक अधिकार का मतलब है जब व्यक्ति का जन्म हुआ तो उसे तीन प्रकार के अधिकार मिले। जीवन का अधिकार मिला, यानी कि उसकी जिंदगी कोई छीन नहीं सकता। स्वतंत्रता का अधिकार मिला, उसके पास स्वतंत्रता है, उसे कोई छीन नहीं सकता। संपत्ति का अधिकार मिला, तो कभी-कभी प्रश्न यहां से बनता है कि जॉन लॉक ने संपत्ति के अधिकार को किस प्रकार का अधिकार माना है, प्राकृतिक अधिकार माना है। देखो वर्तमान समय में संपत्ति का अधिकार हमारे संविधान में लीगल राइट भी नहीं है, मतलब लीगल राइट है, संविधानिक अधिकार भी नहीं है। लेकिन जॉन लॉक ने इसे इंपॉर्टेंस दी थी, जॉन लॉक ने इसे प्राकृतिक अधिकार माना था। तो ये एग्जाम में पचासों बार पूछा गया है कि जॉन लॉक के अनुसार, ठीक है, जॉन लॉक के अनुसार संपत्ति का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है। तो जॉन लॉक के अनुसार संपत्ति का अधिकार एक प्रकार से प्राकृतिक अधिकार है। स्वतंत्रता का अधिकार तो प्राकृतिक अधिकार है ये, और जीवन जीने का अधिकार ये प्राकृतिक अधिकार है ये। तो ये तो हमारे संविधान में भी है, ये आर्टिकल 19 है, ये आर्टिकल 21 है, लेकिन ये हमारे संविधान में नहीं है। तो संपत्ति का अधिकार वर्तमान में हटा दिया गया है, प्राकृतिक अधिकार संपत्ति का अधिकार भी था। जॉन लॉक ने संपत्ति के अधिकार को अत्यधिक महत्व प्रदान किया, जीवन स्वतंत्रता के अधिकार को भी संपत्ति के अधिकार में निहित माना। मतलब जो जॉन लॉक है उसने संपत्ति के अधिकार को बहुत महत्व दिया, ठीक है। मैंने आपसे पहले ही कहा है कि संपत्ति सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जॉन लॉक के अनुसार। तो ये एग्जाम में पचासों बार पूछा जाता है, तो आपको कोई कंफ्यूजन नहीं चाहिए इसमें। सीधा पूछेगा कि संपत्ति के अधिकार जॉन लॉक के अनुसार कैसा अधिकार है, उत्तर होगा एक प्राकृतिक अधिकार है। जॉन लॉक के अनुसार व्यक्ति को प्राकृतिक अधिकार जन्मदाता के रूप में प्राप्त होते हैं, जैसे उसकी त्वचा का रंग, जॉन लॉक कहता है कि जो प्राकृतिक अधिकार हैं व्यक्ति को जन्म से मिलते हैं, कोई उन्हें छीन नहीं सकता, प्रकृति उन्हें प्रदान करती है। ये ऐसे कि आपका जन्म हुआ तो आपको आंख मिली, नाक मिली, कान मिले, आप सुन सकते हो, आप बोल सकते हो, आप देख सकते हो, आपको बाल मिले, आप गंजे नहीं है, आप काम कर सकते हो, आप दूसरों को गालियां दे सकते हो, ठीक है, कुछ भी कर सकते हो आप। तो प्राकृतिक अधिकार प्रकृति द्वारा आपको दिए गए, जैसे आपकी त्वचा का रंग है, एक एग्जाम्पल लिखा है इसमें, त्वचा का रंग आपको प्रकृति ने दिया है कि आप काले हैं कि गोरे हैं, आपकी आंखें कैसी हैं, आपके बाल सुंदर हैं, आपकी बातें कैसी हैं। तो <coughs> इन अधिकारों को मान्यता प्रदान कर विधि अथवा कानून के रूप में परिवर्तित कर दिया। कह रहा कोई इन्हें छीन नहीं सकता। तो प्राकृतिक अधिकार सबसे इंपॉर्टेंट राइट है और कोई इन्हें छीन नहीं सकता, ये हमेशा साथ रहते हैं, कहा कि प्रकृति के साथ है, तो ये इनको कोई छीन नहीं सकता। तो इन्हें आप प्राकृतिक अधिकारों के नाम से जानते हैं। बात समझ में आई? तो आप लिख सकते हैं एक लाइन में कि जॉन लॉक ने, इसको लिख लीजिए पहले तो, फिर एक लाइन में लिख लीजिए कि जॉन लॉक ने संपत्ति के अधिकार को प्राकृतिक अधिकार माना है। यही प्रश्न आएगा, और संपत्ति के अधिकारों को छीन नहीं सकता, सिंपल। वर्तमान में तो है ही नहीं संपत्ति के अधिकार, लेकिन जॉन लॉक ने माना था, वो संपत्ति को विशेष महत्व देता था। लाइफ, प्रॉपर्टी एंड लिबर्टी, ये तीन इसके स्टेटमेंट है, जिंदगी, जिंदगी, प्रॉपर्टी और liberty. All three are born with the natural rights, life, liberty and property. यानी कि आपकी जिंदगी, स्वतंत्रता और संपत्ति, ये तीनों ही व्यक्ति के जीवन के साथ आती हैं। Life, liberty and property, and people are born with these, so these are three main important, ठीक है, एलिमेंट। लिबर्टी, प्रॉपर्टी, लिख लो भाई, life, liberty and property, life, liberty and property, life, liberty और प्रॉपर्टी। क्लियर? चलो, तो तीन विचार हो गए। जेफरसन के अनुसार व्यक्ति को जीवन, स्वतंत्रता और सुख लेने का अधिकार है। अब देखो अगली बात समझते हैं। Thomas Paine, rights of man, इन सब की तुम्हें जानने की आवश्यकता नहीं है। संपत्ति को समाप्त कर सकते, नहीं कर सकते। देखो तो तीन चीजें, जॉन लॉक का तीन विचार है, स्वतंत्रता, जिंदगी, स्वतंत्रता और संपत्ति।
व्यक्ति को जीवन, स्वतंत्रता, सुख लेने का अधिकार है। जॉन लॉक के बाद प्राकृतिक अधिकारों का समर्थन थॉमस पेन द्वारा किया गया, जिन्होंने राइट ऑफ मैन नामक रचना लिखी। देखो, प्राकृतिक अधिकारों का समर्थन बहुत से लोगों ने किया। कहा कि व्यक्ति को प्रकृति से अधिकार प्राप्त है, जब व्यक्ति जन्म लेता है तो प्रकृति उन्हें अधिकार देती है। ठीक है, पॉलिटिकल थॉट की मैराथन क्लास ले लीजिए। लूंगा भाई मंडे से ना मैं तुम्हें प्रॉपर धुआंधार क्लास लूंगा मंडे से, और तुम्हें बहुत जल्दी से बैच खत्म कराऊंगा, क्योंकि मैं ना थोड़ा सा फिर ज्वाइनिंग वाइनिंग के लिए जा रहा हूँ, मेरी खुद की ज्वाइनिंग वाइनिंग पे ज़्यादा समय लग रहा है, तो मैं ना तुम्हारी क्लासेस धुआंधार लूँगा। और प्रोबेबली मैं एक इंस्टीट्यूट ज्वाइन करने वाला हूँ बहुत जल्दी, जो बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट है, ठीक है, उनकी बहुत प्रेशर है मेरे ऊपर। तो अपने वाले में कोई बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं आई तो उनका मर्ज करूँगा, मज़े से तुम लोग पढ़ना फिर साथ में, तो स्पीड तुम्हारी क्लासेस चलेंगी, क्योंकि ना बहुत सी चीज़ों में फंसा रहता हूँ, मैनेजमेंट ये मेंट वो मेंट, तो सिर्फ टीचिंग में फोकस नहीं कर पाता। पैसे की व्यवस्था करो, ये करो वो करो, हज़ार चीज़ें होती हैं, तो मैं सिर्फ टीचिंग में फोकस करूँगा, आप ओनली टीचिंग। तो मंडे से तुम्हें कोई समस्या नहीं आएगी, ये मेरा प्रॉमिस रहेगा। और मैं अपने स्टूडियो को कई जगह सेटअप रखूंगा अब, जिससे कि मेरा फोकस रहे बैच के ऊपर। मैं सुबह सुबह पढ़ाया करूंगा जल्दी, अर्ली इन द मॉर्निंग। सुबह प्रोबेबली मैं कोशिश करूंगा कि छः से सात, सात से आठ, आठ से नौ, मतलब मैं सुबह ही सुबह पढ़ा के ख़त्म किया करूंगा दस बजे तक, तो कोई छुट्टी नहीं हुआ करेगी। सुबह ही पढ़ाया करूंगा अर्ली इन द मॉर्निंग, बहुत जल्दी मैं, और सुबह पढ़ के मैं अपनी क्लास को लेके चलाया करूंगा, दिन भर अपने काम करूंगा, शाम को सोऊंगा, फिर सुबह जल्दी पढ़ाया करूंगा। तो मेरा ये रूटीन रहने वाला है अब आगे। तो तुम बस ये बैचेस खत्म हो जाए। तो लॉक के अनुसार यदि राज्य की प्रकृति प्रदत्त अर्थात प्रकृतियों के अधिकार में रक्षा करने में सफल नहीं होता तो राज्य के विरुद्ध क्रांति का सहारा लेना होगा। देखो लॉक क्या कहता है, लॉक कहता है कि प्राकृतिक अधिकारों का समर्थन थॉमस पेन ने भी किया, कई लोगों ने किया। लॉक कहता है कि अगर राज्य की प्रकृति प्रदत्त अर्थात कि जो अधिकार प्रकृति ने दिए हैं, फॉर एग्जाम्पल बोलने का, खाने का, पीने का, संपत्ति का, जीवन का, ठीक है, हाँ, ये सारे जो अधिकार आपको प्रकृति ने दिए हैं, इन अधिकारों को, इन अधिकारों को आपको क्या करना होगा, इन अधिकारों को अगर राज्य इनकी रक्षा नहीं कर पाता है तो आप राज्य के खिलाफ क्रांति कर सकते हैं। मेरी बात समझ रहे हो? लॉक के अनुसार यदि राज्य प्रकृति द्वारा प्रदत्त अधिकारों की रक्षा करने में असफल है, अगर राज्य प्राकृतिक अधिकारों की रक्षा नहीं कर पा रहा है तो आप राज्य के खिलाफ क्रांति कर सकते हैं, ठीक है, तो आप राज्य के खिलाफ क्रांति कर सकते हो। लॉक के अनुसार यदि राज्य प्रकृति प्रदत्त अर्थात प्रकृति के अधिकारों की रक्षा करने में सफल नहीं होता है तो ऐसे राज्य के विरुद्ध क्रांति का सहारा लेना होगा, ऐसा जॉन लॉक कहता है।
ठीक है, बात समझ में आई? यानी कि क्रांति तब होगी जब व्यक्ति अपनी प्राकृतिक अधिकारों की पूर्ति नहीं करेगा। इसीलिए राज लॉक कहता है कि 1688 की जो क्रांति हुई वो इसीलिए हुई क्योंकि व्यक्ति को जो प्राकृतिक अधिकार प्राप्त थे उन प्राकृतिक अधिकारों को राज्य पूरा नहीं कर पा रहा था। इसीलिए जॉन लॉक 1688 की क्रांति को समर्थन करता है और क्रांति को सत्य मानता है। समझ में बात आ गई? तो एक लाइन में आपको लिख लेना है कि जॉन लॉक प्राकृतिक अधिकारों को सत्य मानता है और राज्य के खिलाफ क्रांति की बात करता है अगर प्राकृतिक अधिकारों को राज्य देने में असमर्थ है। तो कई बार ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि लॉक के अनुसार प्रकृति प्रदत्त अर्थात प्रकृति के द्वारा अधिकारों को रक्षा, लॉक कई बार प्रश्न पूछता है कि भाई लॉक कहता है कि अगर राज्य प्राकृतिक अधिकारों की रक्षा करने में असमर्थ है तो राज्य के खिलाफ क्रांति की जा सकती है। क्लियर? ये लॉक कहता है। तो बहुत ही सिंपल सा स्टेटमेंट है। अगला वाला, मैक्सी ने इस योगदान को विशेष योगदान नहीं वरना सर्वाधिक शक्तिमान योगदान माना। मैक्सी के बारे में छोड़ दो, आगे चल के पढ़ेंगे। ठीक है, चलिए। व्यक्ति संपत्ति का अधिकार लॉक की विचारधारा का केंद्रीय तत्व है। चाहे लॉक भविष्य की व्यक्तिवादी, पूंजीवादी, समाजवादी, साम्यवादी सभी विचारधाराओं के चिंतन करने की प्रेरणा प्रेरणा थी। इसका मतलब क्या हुआ? देखो लॉक ये कहता है, लॉक कहता है कि संपत्ति, लॉक कहता है कि संपत्ति का जो विचार है वो उसकी विचारधारा का केंद्रीय तत्व है। यानी लॉक कहता है कि व्यक्ति की संपत्ति कभी कोई किसी से छीन नहीं सकता। यानी कि अगर आपसे पूछा जाए कि संपत्ति के अधिकार का समर्थन लॉक करता है, सर्वाधिक करता है, लॉक कहता है कि यार कोई विचारधारा हो, साम्यवादी हो, समाजवादी हो, चाहे तुम्हारी पूंजीवादी हो, कोई भी विचारधारा हो, लॉक कहता है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, संपत्ति का अधिकार व्यक्ति के पास रहना चाहिए। लॉक कहता है कि व्यक्ति की जो संपत्ति है उस संपत्ति को किसी को नहीं छीनना चाहिए। लॉक कहता है कि संपत्ति व्यक्ति की सर्वश्रेष्ठ चीज है, संपत्ति को कोई कभी किसी से नहीं छीनना चाहिए। लॉक के अनुसार संपत्ति सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, इसीलिए लॉक जो है व्यक्तिवादी, पूंजीवादी, समाजवादी, साम्यवादी सभी विचारधाराओं का चिंतन करने की प्रेरणा करता है। कहता है सभी विचार करो, परंतु संपत्ति के अधिकार को किसी से ना छीने। संपत्ति के अधिकार को जॉन लॉक सबसे इंपॉर्टेंट मानता है।
बात समझ में आई या नहीं आई? बोलो। उदारवादी विचारक, लिबरल थिंकर, उदारवादी विचारक, देखो उदारवादी विचार क्या है अब जॉन लॉक का, समझ में आ गई? कुछ बातें समझ में आ रही हैं? चलिए, जॉन लॉक एक उदारवादी विचारक था, मैंने आपको बता दिया। उदारवाद होता क्या है? तो उदारवाद नाम का जो शब्द है वो इससे निकला है। उदार, उदार का मतलब होता है ऐसा व्यक्ति जो स्वतंत्रता को समर्थन करे, स्वतंत्रता का समर्थन करने वाला, ठीक है, उसे आप क्या नाम दोगे? उसे आप उदार नाम दोगे, उदार। तो पार्लियामेंट और राजा के बीच चलने वाली संघर्ष तथा ब्रिटेन की गौरवपूर्ण क्रांति भी उसको प्रभावित किया, इसीलिए वो उदारवादी विचारक है। लॉक ने उदारवादी और सीमित शासन का समर्थन होने से महत्वपूर्ण योगदान है, यानी लॉक उदारवाद को अधिक महत्व देता है और कहता है सीमित शासन होना चाहिए। देखो फॉर एग्जाम्पल कैसे, अभी यूपी का इलेक्शन हुआ तो यूपी के चुनाव में जो लोग उदारवादी हैं वो लोग कहते हैं कि बाबा ने गलत सरकार चलाई, बाबा ने सरकार गलत तरीका से चलाने की कोशिश की, बाबा ने निरंकुशता वाली सरकार का प्रयोग किया। तो जो व्यक्ति उदारवादी होगा वो सरकार के रोल को लिमिटेड चाहेगा। भाई जो उदारवादी होगा वो कहेगा कि सरकार सीमित चले। तो जितने भी उदारवादी विचारक हैं वो सीमित सरकार के समर्थन की बात करते हैं, यानी कि जितने भी उदारवादी विचारक हैं वो सभी क्या करते हैं, सीमित सरकार के समर्थन की बात करते हैं। वो कहते हैं सरकार जो होनी चाहिए वो सीमित होनी चाहिए। तो जितने भी विचारक हो गए उदारवादी विचारक सीमित सरकार के समर्थन की बात करते हैं। तो सीमित सरकार पर अधिक ध्यान देते हैं, कहते हैं कि सरकार जो है वो सीमित होनी चाहिए और सीमित सरकार को अधिक महत्व देते हैं। तो आपको समझ लेना है, उदारवाद में चलेगी सीमित सरकार, सरकार पावरफुल होगी तो स्वतंत्रता पे कहाँ ध्यान देगी, सरकार दूसरों के विचारों को नहीं सुनेगी, स्वतंत्रता पे कहाँ ध्यान देगी। इसीलिए ये कहता है कि सीमित सरकार की बात करता है। पार्लियामेंट और राजा के बीच चलने वाला संघर्ष ब्रिटेन की गौरवपूर्ण क्रांति उसको प्रभावित किया। तो वो तो ठीक है कि पार्लियामेंट और राजा, यानी कि राजा और पार्लियामेंट के बीच में संघर्ष चला, उसी में तो जो है जेफरसन है, लॉक है, सब वो विचारक हैं जो कहते हैं सिंपली कि उदारवाद बहुत इंपॉर्टेंट चाहिए, सरकार का रोल लिमिटेड होना चाहिए और व्यक्ति की स्वतंत्रता अधिक होनी चाहिए। तो ये व्यक्ति की स्वतंत्रता पर ध्यान देता है जॉन लॉक, ठीक है। तो अब आपको कोई भी विचार ऐसा मिले, इसके आधार पर आप प्रश्न को सोल्व कर पाओगे कि जॉन लॉक क्या समझता है। जॉन लॉक के विचारों को उदारवाद के निम्नलिखित सिद्धांतों में शामिल है।
अब जॉन लॉक ने कौन से कौन से विचार दिए हैं? तो तीन चार इसके विचार हैं। पहला है स्वतंत्रता। जॉन लॉक कहता है कि उदारवाद का मतलब स्वतंत्रता है, व्यक्ति को फ्रीडम दो, टॉलरेंस। देखो आप जब भी बात करोगे, जैसे उत्तर प्रदेश है तो अब कांग्रेस की सरकार जो होती है वो उदारवादी सरकार मानी जाती है, बीजेपी की सरकार को लोग थोड़ी कठोर सरकार मानते हैं। तो उदारवादी सरकारें कहती हैं स्वतंत्रता मिलेगी आपको, सहिष्णुता मिलेगी, टॉलरेंस मिलेगी। टॉलरेंस का मतलब होता है कि भाई आदमी के खिलाफ बहुत ज्यादा अत्याचार नहीं किया जाएगा। सहमति का शासन, रूल ऑफ कंसेंट का मतलब है कि आपकी सहमति के बाद सरकार चलाई जाएगी। संवैधानिक शासन, कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नेंस, यानी आप जैसे कहोगे वैसे सरकार चलेगी, आप जैसे चाहोगे सरकार वैसे चलेगी। ऐसे नहीं चलेगी कि आपने कहा सरकार चल रही है, क्या संवैधानिक सरकार चलेगी, जैसे आप चाहोगे वैसे सरकार चलेगी, कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट चलेगी। आपकी समझ में बात आ रही है? तो सहमति का शासन, रूल ऑफ कंसेंट चलेगा, ठीक है, संवैधानिक शासन चलेगा, सहिष्णुता चलेगी और फ्रीडम स्वतंत्रता चलेगी। ये चार चीजें सबसे इंपॉर्टेंट है जॉन लॉक के अनुसार। ये चार चीजें चलेंगी आपके उदारवादी विचारक में, चार चीजें सबसे इंपॉर्टेंट है। ये प्यारे बच्चे अगले वाले में चलिए। मानव स्वभाव के बारे में इसने क्या कहा है? कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि मानव स्वभाव के बारे में जॉन लॉक के क्या विचार है, इसके टिप्पणी करें। अब आगे क्या है, चलो तो बात समझ में आई। तो अब मानव स्वभाव के बारे में जॉन लॉक क्या कहता है, यानी कि जो मानव के विचार हैं उसके बारे में जॉन लॉक क्या कहता है। देखो लॉक ने हॉब्स के विपरीत मानव स्वभाव का वर्णन किया है। इसका मतलब क्या हुआ? देखो मानव के स्वभाव को उदारवादी हमेशा अच्छा मानते हैं। उदारवादी कोई भी हो मानव के स्वभाव को बढ़िया मानते हैं। कहते हैं आदमी अरे बहुत अच्छा होता है, बचपन से बढ़िया होता है। हॉब्स कहता है मनुष्य जन्म से कुत्ता होता है, मेंस are born dog. तो जो उदारवादी है वो कहता है अरे मानव बहुत अच्छी चीज है, और जो वैसे वो कहते हैं अरे मानव बहुत खराब चीज है। तो दोनों में अंतर है, एक मानव को बहुत अच्छा मानता है, एक मानव को बहुत खराब मानता है, दोनों में अंतर है, ठीक है। तो लॉक ने हॉब्स के विपरीत मानव स्वभाव का वर्णन किया है। लॉक मानव स्वभाव को अच्छा मानता है लॉक, और हॉब्स जो है ये मानव स्वभाव को खराब मानता है। हॉब्स कहता है कि व्यक्ति तो जन्म से ही मूर्ख है, कुत्ता है, नीचे निकम्मा है। लॉक कहता है नहीं, मानव स्वभाव से बहुत बढ़िया है। तो मानव अच्छा, शांतिपूर्ण और सामाजिक होता है, ये मानव स्वभाव के बारे में इसके विचार हैं। तो आपसे एग्जामिनर पूछेगा कि लॉक मानव स्वभाव को कैसा मानता है? लॉक मानव स्वभाव को अच्छा मानता है, शांतिपूर्ण मानता है, बढ़िया मानता है, सहिष्णु मानता है, अच्छा मानता है। हॉब्स खराब मानता है। जो हॉब्स को पढ़ाऊंगा तो जस्ट अपोजिट दिखेगा। अब वो उल्टा मानता है, मानव हरामी है, तो तभी वो कहता है कि सरकार को डंडा चलाना चाहिए, जैसे बाबा योगी कहते हैं। यही अंतर है। मनुष्यों में दया, प्रेम, सहानुभूति आदि स्वाभाविक गुण होते हैं। ठीक है, मनुष्यों में दया, प्रेम, सहानुभूति ये सब स्वाभाविक गुण है। ये लॉक कहता है कि आदमी दयावान है, स्वाभाविक रूप से अच्छा है। मनुष्य स्वार्थी और अविवेकी नहीं होता, उसमें सामाजिकता का गुण होता है। लॉक कहता है कि मनुष्य स्वार्थी नहीं होता, अविवेकी नहीं होता, उसमें विवेक होता है, सामाजिकता का गुण होता है। यानी देखो यार, तुम सही बातों को छोड़ो यार, लॉक को समझो यार। लॉक कहता है आदमी सबसे बढ़िया है गुरु। आदमी ने कहा प्यार करना है करो, आदमी ने कहा नहीं करना है नहीं करो, आदमी ने कहा अपनी शादी में जाऊंगा नहीं जाऊंगा मत जा, आदमी कहता है नंगा रहना है बहुत बढ़िया, आदमी कहता है लड़का लड़के के साथ करेगा, लॉक कहता है बहुत बढ़िया, लड़की लड़की के साथ करेगी, लॉक कहता है बहुत बढ़िया। तो लॉक कहता है आदमी जो सोच रहा है उससे अच्छी तो कुछ है ही नहीं, आदमी ही भगवान है, आदमी ही परम ज्ञानी है। तो लॉक के सारे विचार स्वतंत्रता पर आधारित है और कहता है स्वतंत्रता आदमी को दो, भगवान ने दी है। तो लॉक कहता है कोई इसे रोक ही नहीं सकता। लॉक आदमी को मेन इंपॉर्टेंट मानता है। तो ये लॉक का विचार है, तुम्हारी समझ में एक बार में आ चुका होगा। लॉक कहता है कि आदमी न तो स्वार्थी है न अविवेकी है। हॉब्स कहता है आदमी बड़ा निकम्मा है, नीच है। लॉक नियंत्रण में रखने के लिए बल प्रयोग की आवश्यकता नहीं है। लॉक कहता है कि आदमी के ऊपर बल प्रयोग की जरूरत नहीं है, आदमी तो बहुत अच्छा होता है। ठीक है, ये लॉक के विचार है। चलिए, रक्तहीन क्रांति के निष्कर्ष निकला और उसको जोन्स ने कहा यह घटना इस बात की साक्षी है कि मनुष्य काफी विवेकी होते हैं और समझते हैं। उसका सर्वप्रथम हित इसी बात में था कि पारस्परिक सहयोग द्वारा शांतिपूर्ण जीवन व्यतीत करें। लॉक ने हॉब्स की तरह मानव स्वभाव पर अपने विचारों का विश्लेषण क्रमबद्ध रूप से नहीं किया। देखो हॉब्स ने किया है, हॉब्स ने आदमी को ध्यान से पढ़ा, तो लॉक का जो वर्णन है वो क्रमबद्ध तो नहीं है, लेकिन आप लॉक को पढ़ना है, विवेक को छोड़ो। लॉक कहता है कि आदमी बहुत बढ़िया है, तो आप भी कहो आदमी बहुत बढ़िया है, काम खत्म। आपके अनुसार भी आदमी बहुत बढ़िया है। लॉक आदमी को बहुत बढ़िया मानता है, इतना ही ध्यान दो, इसकी जरूरत नहीं है। कांट समान मानव स्वभाव, अब इसको हम अगली बार देखेंगे।
ठीक है, इसमें क्या है, देखो जो कांट है ना, हॉब्स तो अलग है, हॉब्स कहता है कि मानव के विचार अलग है और कांट के विचार जो है वो मानव के समान है। तो लॉक मानव स्वभाव संबंधी विचार जर्मन दार्शनिक इमैनुअल कांट के विचारों के समान है। ठीक है, कांट का मानना है कि विवेकशील प्रकृति अपने आपस में साध्य है। ठीक है, यानी देखो जो जिस प्रकार से लॉक मानता है उसी प्रकार से कांट मानता है। तो लॉक का मानव स्वभाव संबंधी विचार जर्मन दार्शनिक इमैनुअल कांट के विचारों के समान है। यानी लॉक और कांट दोनों विचारों को एक जैसे ही है, दोनों व्यक्ति को अच्छा मानते हैं। कांट मनुष्य को विवेकशील प्रकृति और अपने आप में साध्य मानता है, कहता है व्यक्ति सबसे इंपॉर्टेंट है और अपने आप में प्रकृति विवेकशील है। ठीक है, इसीलिए मानव मात्र को सदैव एक साध्य मानकर चलना चाहिए, केवल साधन मानकर नहीं चलना चाहिए। कहता है दुनिया में जो भी चीजें हो रही हैं सब मानव के लिए हो रही है, मानव सबसे इंपॉर्टेंट है, वो साधन नहीं है, वो साध्य है, मानव सबसे महत्वपूर्ण है। तो ऐसे ही अगर आपसे पूछा जाए कि कौन सा विचारक मानव को साध्य मानता है, तो इमैनुअल कांट और लॉक दोनों मानव को साध्य मानते हैं। साध्य मतलब फाइनल रिजल्ट। राज्य के प्रत्येक सदस्य को स्वतंत्रताकर्ता के रूप में मान्यता देनी चाहिए, इसमें किसी को भी दास बनाकर रखना अनुचित होगा। यानी देखो ये दासों को समर्थन नहीं करते, प्लेटो अरस्तु दासों को समर्थन करते हैं, लॉक कहता है नहीं व्यक्ति बहुत अच्छा है, कांट कहता है व्यक्ति बहुत अच्छा है, तो इसकी दास प्रथा को समर्थन बिल्कुल नहीं करते। कहते हैं दास प्रथा खराब है, दास प्रथा होनी नहीं चाहिए। तो कांट के समान मानव स्वभाव अच्छा माना है, बढ़िया माना है, दोनों मानव स्वभाव का पूर्ण समर्थन करते हैं। तो ये दास प्रथा का विश्वास नहीं करते। तो ये आपके विचार हो गए, वैसे भी आप समझ सकते हो इस बात को तो ठीक है। अब हॉब्स में और इसमें तो भाई बहुत बड़ा अंतर है, हॉब्स में और इसमें बहुत बड़ा अंतर है। इस चीज को हम देखेंगे कि हॉब्स में इसमें कितना बड़ा अंतर है, क्योंकि इसमें अभी काफी सारी चीजें बची हैं, आज तो हो नहीं पाएगा। तो हॉब्स में और इसमें बहुत बड़ा अंतर है। तो कल हम अगली क्लास देखेंगे कि, अ, हॉब्स और लॉक के मानव स्वभाव की अवधारणा में अंतर क्या है। हॉब्स वर्सेस लॉक, ये कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, मेंस एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। तो दोनों उल्टे हैं। हॉब्स कहता है आदमी गंदा है, नीचे कुत्ता है, हरामी है। लॉक कहता है आदमी प्यारा है, बढ़िया है, अच्छा है। दोनों में डिफरेंस है, तो दोनों की विचारधारा अलग अलग है। अब मैं, अ, एक काम करता हूँ, क्लासेस को आपको मंडे से रेगुलरली क्लास आपकी चलाएँगे बढ़िया तरीका से। अब एक क्लास दूसरी लग रही है सात बजे से। नमस्कार, गुड इवनिंग, गुड अभयकांत त्रिपाठी जी, क्या हाल है? गुड आफ्टरनून भाई, चलो आ जाओ, शुरू करते हैं। आज जॉन लॉक को ख़त्म करते हैं। आज संडे है, संडे को भी तुम्हारी क्लास लगाई गई है, चलो आ जाओ।
तो ये हमने मानव स्वभाव के बारे में देखा। अब हॉब्स और हम इसके बारे में पढ़ेंगे कि हॉब्स और लॉक के बीच में, मानव स्वभाव के बीच में क्या अंतर है। देखो, हॉब्स मनुष्य को स्वार्थी तथा आत्मकेंद्रित बनाता है। हॉब्स के विचार हैं कि आदमी जन्म से कुत्ता होता है, मेंस आर बॉर्न डॉग. मैंने आपको पहले ही पढ़ाया, हॉब्स के विचार हैं कि मेंस आर डॉग बॉर्न, आदमी जो है वो जन्म से ही कुत्ता होता है, आदमी अपने जन्म से ही कुत्ते के स्वरूप में पैदा होता है, बहुत ही नीच और निकम्मा होता है। ठीक है, ठीक है, ये हॉब्स कहता है कि आदमी जो है जन्म से बहुत खराब होता है, जन्म से बहुत ही बेकार होता है। हॉब्स का ऐसा मानना है। लॉक कहता है नहीं, आदमी बहुत अच्छी चीज है, आदमी बहुत बढ़िया होता है। तो लॉक आदमी को हमेशा अच्छा मानता है। हॉब्स ने मनुष्य को स्वार्थी आत्मकेंद्रित माना है, जबकि लॉक ने उसे परोपकारी तथा सदाचारी माना है। तो आपसे पूछा जाएगा कि मानव स्वभाव के बारे में लॉक क्या कहता है, तो लॉक का कहना है कि मानव बहुत अच्छा है, परोपकारी है, सदाचारी है। ठीक है, चलिए, हॉब्स मनुष्य को असामाजिक तथा बुद्धिहीन प्राणी कहता है। ठीक है, हॉब्स मनुष्य को असामाजिक कहता है। हॉब्स बुराई करता है। हॉब्स कहता है आदमी बहुत खराब है। जब भाई आदमी खराब होगा तो खराब आदमी को नियंत्रित करने के लिए नियमों की आवश्यकता होगी। तो हॉब्स का जो राज्य है ना, हॉब्स का जो राज्य है वो आदमी को नियंत्रित करता है। हॉब्स ने ये कभी नहीं कहा कि मेरा जो राज्य है वो ऐसा होना चाहिए जिसमें आदमी के पास, जिसमें सत्ता के पास पावर ना हो। हॉब्स कहता है सत्ता के पास पूरी पावर होनी चाहिए, जबकि लॉक कहता है कि नहीं, नियंत्रित सत्ता यानी कि सीमित सरकार की बात करता है हॉब्स। तो हॉब्स जो है वो सीमित सरकार की बात करता है और लॉक जो है वो असीमित सरकार की बात, लॉक जो है वो सीमित सरकार की बात करता है, हॉब्स जो है वो असीमित सरकार की बात करता है। तो हॉब्स तो आदमी को खराब मानता है, हॉब्स तो आदमी को बेकार मानता है, हॉब्स तो आदमी को नीच मानता है, हॉब्स तो आदमी को निकम्मा मानता है। और हॉब्स के जस्ट अपोजिट में लॉक को देखेंगे आप तो लॉक आदमी को बढ़िया मानता है। ये बात आपकी समझ में आ रही है तो मुझे कमेंट करके सभी के सभी बताएं एक बार जरा, यहाँ तक मैं आपके कमेंट देखता हूँ। ये बात आप सभी की समझ में आ रही है? पहले ये कमेंट करके सभी के विद्यार्थी मुझे बताएंगे। प्यारे साथियों, बात समझ में आ रही है आपके, नहीं आ रही है? अरे हाँ या ना बताओ मेरे प्यारे भाइयों, ये बात समझ में आपके आ रही है कि नहीं आ रही है? अरे हाँ या ना, ये बात आपकी समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? बताओ कमेंट करके। अरे बताओ, क्लियर? सर हमें आपसे बात करना है, क्या बात करना है बताओ भाई। यहां तक की बात समझ में आ रही है नहीं आ रही है?
ठीक है, मोहम्मद नदीम अंसारी, ये बात समझ में आई जो मैंने अभी तक आपको पढ़ाया यहाँ तक। तो परोपकारी बताता है, हॉब्स मनुष्य को असामाजिक तथा बुद्धिहीन प्राणी कहता है, लेकिन लॉक उसे सामाजिक तथा विवेकशील प्राणी मानता है। लॉक कहता है कि तुम सामाजिक और विवेकशील हो। हॉब्स उसे खराब मानता है, लेकिन लॉक उसे अच्छा मानता है। लॉक उसे सामाजिक मानता है और विवेकशील प्राणी मानता है। हॉब्स वर्सेस लॉक में ये डिफरेंस है, ये एग्जाम में पूछा जाता है, आप समझ लेंगे। एक के अकॉर्डिंग मान भी बहुत अच्छा है। देखो लॉक क्या कहता है, लॉक कहता है कि मानव जो स्वभाव है वो सदाचारी है। जब आदमी सदाचारी होगा तो अच्छा होगा, अच्छा होगा तो अच्छे आदमी को नियंत्रित करने की राज्य की आवश्यकता है, उत्तर होगा नहीं है। तो अच्छे आदमी को नियंत्रित करने के लिए राज्य की आवश्यकता नहीं है, ऐसा जॉन लॉक कहता है। ठीक है, हॉब्स कहता है नहीं, आदमी खराब है तो खराब आदमी को नियंत्रित करने की राज्य की आवश्यकता है। और राज्य के पास क्या होगा, तो राज्य के पास सत्ता होगी, सत्ता की पावर से उसे नियंत्रित किया जाएगा। ये बात आपकी समझ में आई या नहीं आई? क्लियर? अगला वाला, हॉब्स मनुष्य को पशु समान मानता है। मैंने आपसे पहले कहा कि हॉब्स के अकॉर्डिंग मानव पशु है, लेकिन जॉन लॉक उसे नैतिक गुणों का संपन्न मानता है। दोनों में यही डिफरेंस है। हॉब्स मनुष्य की शारीरिक मानसिक शक्तियों के आधार पर सभी मनुष्यों को समान मानता है, लेकिन जॉन लॉक इसकी विशेष करते हुए केवल नैतिक रूप से सभी को समान मानता है। देखो अंतर क्या है, बातों को ध्यान से समझना। हॉब्स कहता है कि हर आदमी नीचे है। हॉब्स के अकॉर्डिंग हर आदमी नीचे, हर आदमी निकम्मा है, आदमी का स्वभाव ही नीचता का है। तो लॉक कहता है, हॉब्स कहता है कि हर आदमी का दिमाग एक जैसा, हर आदमी की मानसिकता खराब है, आदमी मानसिक रूप से खराबी पैदा होता है। ठीक है, उसके अंदर धूर्तता, नीचता, ठीक है, ये सारी चीजें भरी होती हैं। ठीक है, ये सारी चीजें भरी होती हैं। लॉक कहता है नहीं, लॉक कहता है कि देखो आदमी जो है ना, आदमी जो है नैतिक रूप से सभी को समान मानता है। हॉब्स कहता है आदमी बहुत नैतिक है, आदमी बचपन से ही ठीक होता है, आदमी में कोई कमी नहीं है, आदमी बड़ी बढ़िया चीज है। लॉक कहता है कि आदमी बहुत ही अच्छी चीज है, आदमी बहुत बिंदास चीज है, आदमी के अंदर कोई बुराइयाँ नहीं है, तो आदमी को बहुत अच्छे रूप में जॉन लॉक देखता है। ठीक है, तो वो कहता है कि नैतिक रूप से आदमी बहुत अच्छा है। हॉब्स कहता है नहीं, आदमी बहुत खराब है। तो मुझे एक बात समझ में आ चुकी होगी, आप लोग भी समझ गए होंगे कि इन दोनों में क्या डिफरेंस है, लॉक में और हॉब्स में क्या डिफरेंस है, ये आपकी समझ में आ गया होगा। हाँ जी राजेश जी, इसको लिख लेना, ऐसे क्वेश्चन बनता है एग्जाम में तो पक्का समझ लेना। अब मैं एक बार तुलना करके दिखा देता हूँ आपको, जिससे कि आप एग्जाम में प्रश्न को क्रैक कर पाओ। देखो, टेल ऑफ द टेप, आदमी के बारे में क्या क्या कहावत है, मानव स्वभाव के बारे में हॉब्स ने, लॉक ने और रूसो ने क्या क्या कहा है।
देखो, जो मानव स्वभाव के बारे में सबसे पहले जो हॉब्स कहता है, हॉब्स कहता है कि आदमी का स्वभाव नीचे निकम्मा है। तो आपको एक शब्द देखने को मिल रहा होगा ईवल। क्या शब्द लिखा है? ईवल। ईवल का मतलब क्या होता है? बुरा। हॉब्स आदमी के स्वभाव को बुरा मानता है। लॉक कहता है आदमी का स्वभाव बहुत बढ़िया है, तो लॉक इसे गुड मानता है, अच्छा मानता है। रूसो कहता है कि स्वभाव अच्छा है, सोसाइटी सीक्रेट असफ, सोसाइटी समाज उसे सुधार देती है। तो समाज के बाद ये बात करता है रूसो। रूसो समाज को उसा देता है, कहता है समाज उसे सुधार सकती है, अच्छा मानता है, बुरा मानता है। कहता है अच्छा है लेकिन सुधारा जा सकता है। Government is needed to protect the public. Hobbes कहता है सरकार की आवश्यकता है पब्लिक की रक्षा करने के लिए, क्योंकि आदमी नीचे निकम्मा है। लॉक कहता है wanted to benefit the people. कहता है सरकार की आवश्यकता है लेकिन लोगों की अच्छाई करे, रोकने के लिए नहीं। मतलब एक प्रकार से देखो, ये हॉब्स पुलिस राज्य की स्थापना की बात करता है, लोक समाज कल्याण या लोक कल्याण के राज्य की स्थापना की बात करता है। Needed to enforce social contract, ये कहता है सामाजिक समझौते की बात करता है रूसो। जब आगे पढ़ोगे तो समझ में आएगा। Government should be all powerful, can not be overthrow. Hobbes कहता है सरकार बड़ी शक्तिशाली होनी जैसे कोई हटा ना सके, बाबा योगी की तरह। कंडीशनल कैन ओवरथ्रो, ये कहता है, लोग कहता है सरकार कंडीशनल होनी चाहिए, बहुत पावरफुल नहीं होनी चाहिए और सरकार कभी भी हटाई जा सके। रूसो कहता है आर्बिट्री कैन ओवरथ्रो, रूसो कहता है हटाई जा सकनी चाहिए। रूसो इसके बारे में बात करता है। Power should be not shared, ठीक है, absolute, shared legislative and excessive, दोनों में क्या डिफरेंस है? कहता है is not shared, executive is absolute. कहता है शक्ति बांटनी नहीं चाहिए, सरकार के पास पूरी पावर होनी चाहिए। कह रहा है सरकार की शक्ति बटी होनी चाहिए और विधानमंडल का कंट्रोल होना चाहिए। कहता है shared and direct, direct responsible not needed. ये कहता है कि शक्ति सरकार के पास होनी चाहिए, विधानमंडल के पर सरकार रिस्पॉन्सिबल हो, इस बात की गारंटी नहीं, रूसो कहता है। खैर रूसो को तो आप पढ़ोगे, आप लॉक और इसको देखिए जरा, तो देखो लॉक विधानमंडल का महत्व देता है। कहता है सरकार निरंकुश नहीं होनी चाहिए, सरकार सत्ताधारी नहीं होनी चाहिए, सरकार पर विधानमंडल का नियंत्रण होना चाहिए, सरकार लोक कल्याणकारी होनी चाहिए। तो वर्तमान समय में जो लोकतंत्र का विचार है और वर्तमान लोकतंत्र के विचार में विश्व के अधिकांश राष्ट्रों में जो सरकार की स्थापना करी गई है वो जॉन लॉक की सरकार है। यानी कि जो उदारवादी देश है, अमेरिका हो गया, ब्रिटेन हो गया, स्वीडन हो गया, नॉर्वे हो गया, फिनलैंड हो गया, इंग्लैंड हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, जापान हो गया, जर्मनी हो गया, या दुनिया के वर्तमान जो अधिकांश लोक कल्याणकारी राज्य हैं जो उदारवादी विचारधारा पर विश्वास करते हैं, वहाँ जॉन लॉक की सरकार है। हालाँकि लोकतंत्र में भारत भी है, लेकिन भारत में एक रूप से आप देखोगे जैसे कांग्रेस की पार्टी आती है तो कांग्रेस पार्टी ज्यादा लिबरल है, अधिक उदारवादी विचारधारा पर विश्वास करती है, जो कि बीजेपी की जो पार्टी है ये उतनी लिबरल नहीं है, उतनी उदारवादी सरकार आपको देखने को नहीं मिलेगी। इसीलिए तो ये हॉब्स की विचारधारा को थोड़ा मानती है। तो जो आप लोग समझते हो ना, आप लोगों को क्या लगता है, आप में से दो दो लोगों का विचार होगा। आप में से कुछ सोचते होंगे सरकार पावरफुल होनी चाहिए, ठीक है, आप में से कुछ सोचते होंगे सरकार पावरफुल नहीं होनी चाहिए। आप में से कुछ सोचते होंगे दो डंडे खाने लायक ही लोग हैं, हरामी लोग हैं। आप में से कुछ सोचते होंगे नहीं, डंडे खाने लायक लोग नहीं है, सरकार को ऐसा नहीं करना चाहिए। आप में से कुछ कहते होंगे सरकार मुसलमानों को एकदम खत्म कर दे, है ना, विचार सोचते होंगे आप। कुछ सोचते होंगे नहीं भाई मुसलमान हमारे भाई बंधु हैं, और आखिरकार सरकार हरामी होती है, हिंदू मुस्लिम को लड़ाती रहती है। तो आपकी दो प्रकार विचारधाराएँ होंगी। कुछ लोग कहते होंगे कि सरकार को एकदम डंडा चलाना चाहिए लोगों के ऊपर बेहतरीन तरीका से, तो वो हॉब्स हैं, वो कहते हैं लोग बड़े नीच होते हैं, हॉब्स का विचार है। कुछ लोग कहते हैं नहीं, सरकार को बिल्कुल भी डंडा नहीं चलाना चाहिए, सरकार को लिमिट में रहना चाहिए, सरकार हमारे कल्याण के लिए बनी है, हम सरकार के लिए नहीं बने। वो लोग लॉक है, John Locke है। कुछ लोग इनके मीडियम बीच के होते हैं, वो रूसो हैं। कौन है वो? रूसो है। तो मुझे पूरी उम्मीद है आपकी समझ में बात आ गई होगी। ठीक है, इस चार्ट को बनाओ, एक बार लिखो, बहुत बेहतरीन चार्ट है, आपके एग्जाम में सीधे प्रश्न फंसेंगे। देखो आपकी क्लासेस भली कम चलाता हूं मैं, कम पढ़ाता हूं, एक बात की मैं डैम श्योर गारंटी ले सकता हूं कि आपके पेपर यूजीसी नेट में एक ही प्रश्न ऐसा नहीं आएगा जो मेरी क्लास से बाहर है, एक भी प्रश्न ऐसा नहीं बनेगा। ठीक है, तो प्रश्नों को लिखो, आंसर लिखने की कोशिश करो, लिखो एक बार फास्ट। नमस्ते भैया, नमस्ते राजेश कुमार, मोहम्मद नदीम जी, बहुत बहुत बढ़िया। मैं खुश देख रहा हूँ क्लास, ठीक है, बहुत बढ़िया, मजे से मजा आता है भाई। हाँ क्लियर। अरे कुछ कमेंट वमेंट क्या करो यार, कुछ कमेंट वमेंट कौन करेगा? राजेश जी, मोहम्मद नदीम, संजीव कुमार राजपूत जी, कुछ कमेंट वमेंट किया करो ना यार, please you put some comments यार, कि हाँ सर कैसा लगा, अच्छा लगा, बुरा लगा, कुछ कमेंट करोगे नहीं करोगे? हैं यार, कुछ कमेंट वमेंट किया करो यार। क्या कुछ कमेंट क्यों नहीं करते हो?
हाँ। Clear sir, clear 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 clear. Abhaykant, Sanjeev Kumar Rajput ji, भाई क्लियर करो सभी के सभी, क्लियर। चलिए बहुत बढ़िया है सर। पढ़ाई अच्छी नहीं लग रहे हो नहीं सकता, आप पढ़ाएँ अच्छा ना लगे हो नहीं सकता, ठीक है। चलिए अच्छा लगने वाली बात तो ठीक ही है। मैं बड़ा परेशान चल रहा हूँ इस समय, तुम्हें आइडिया नहीं है इस बात का। यहाँ पे बड़ी चीज़ें ऐसी हैं यार, स्टाफ को ये वो करके बड़ी, अब मैं सेट कर रहा हूँ ऑफलाइन कोचिंग सेंटर ओपन कर रहा हूँ मंगलवार से मुखर्जी नगर में, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं आती। ऑफलाइन में क्या टीचर्स के एक्सपेंडिचर नहीं निकल रहे ऑनलाइन से, तो ऑफलाइन में क्या होगा कि बच्चा सामने बैठा उससे एक्सपेंडिचर निकल जाएंगे और मैं उसी में पढ़ाया करूँगा मुखर्जी नगर में। तो राजनीति विज्ञान के जो विद्यार्थी मुखर्जी नगर आना चाहते हैं आके पढ़ लें ऑफलाइन में, अच्छा मज़ा आएगा आपको, आनंद भी आएगा, सामने बैठोगे अच्छी चीज़ें समझ में आएंगी। तो ऑफलाइन क्लास स्टार्ट हो रही है मंगलवार से, मतलब मंगलवार को मैं हॉल वॉल ले दिए तो मंगलवार को इसमें शिफ्ट विफ्ट करेंगे, तो मंगलवार से चल जाएंगे। और ऑनलाइन में जो है चलता रहेगा, लेकिन वो ऑफलाइन को साथ में ऑनलाइन चलेगा। ये बोर्ड ऑफलाइन में लगा होगा, वहीं बच्चे सामने बैठेंगे, सेम चीज़ आप तक जाएगी। आप में से जो आना चाहते हैं आ सकते हैं। तब क्या ना कंटिन्यूटी बनती है, एक अजीब तरीके का फ्रस्ट्रेशन उत्पन्न हो जाता है ऑनलाइन से, बच्चा कमेंट कर रहा है नहीं कर रहा है, तो बच्चा पढ़ रहा है नहीं पढ़ रहा है, अरे सामने बच्चे होने चाहिए तब अलग ही मज़ा है यार। प्राकृतिक अवस्था में राज्य, नेचुरल स्टेट, सुनो बड़ी बात ध्यान से सुनो। प्राकृतिक अवस्था में राज्य, देखो, लॉक की प्राकृतिक अवस्था उसके मानव स्वभाव से संबंधित है, यानी कि प्राकृतिक अवस्था के बारे में अगर बात करता है लॉक तो क्या कहता है, सुनो बड़े ध्यान से। लॉक कहता है प्राकृतिक अवस्था में राज्य नेचुरल स्टेट है। राज्य जो है ये प्राकृतिक राज्य, मतलब उस समय कैसा था, जब राज्य बना तो किस प्रकार से बना, प्राकृतिक अवस्था क्या थी। तो कहता है कि मानव स्वभाव से संबंधित है, और कहता है आदमी का स्वभाव अच्छा था, इसीलिए क्या हुआ, समाज की स्थापना हुई। जॉन लॉक की प्राकृतिक अवस्था पूर्व राजनीतिक है, पूर्व सामाजिक नहीं। जॉन लॉक की प्राकृतिक अवस्था पूर्व राजनीतिक है, मतलब समझ रहे हो आप, पूर्व राजनीतिक है, पूर्व सामाजिक नहीं। यानी कि ये कहता है कि प्राकृतिक अवस्था जब आदमी पैदा हुआ तो पूर्व राजनीतिक है, पूर्व सामाजिक नहीं, मतलब समाज से पहले की नहीं है और राजनीति से पहले की है। यानी कि इसका सीधा मतलब हुआ मानव पैदा हुआ, उसके बाद एक समाज बनी, और समाज की स्थापना मानव के व्यवहार या मानव की प्रकृति या मानव के स्वभाव के आधार पर हुई। फिर समाज बनी, समाज के बाद आपका राज्य बना है, ठीक है। तो nature of the man, state of the nature, और फिर बाद में आपका राज्य बना। प्राकृतिक अवस्था में परस्पर शांति और सहयोग की अवस्था थी, ठीक है। प्राकृतिक अवस्था में प्राकृतिक नियमों से संचालित थी, तो ये प्राकृतिक अवस्था को अच्छा मानता है। लॉक कहता है कि जब व्यक्ति पैदा हुआ, जब व्यक्ति पैदा हुआ तो सब कुछ बहुत अच्छा था, प्राकृतिक अवस्था बहुत अच्छी थी, चीजें बहुत अच्छी थी, सब कुछ बहुत बढ़िया थी जब व्यक्ति पैदा हुआ, तो लॉक उसको बहुत अच्छा मानता है। हॉब्स कहता है नहीं, सब कुछ बहुत खराब था। हॉब्स का उल्टा विचार है, हॉब्स कहता है नहीं, सब कुछ बहुत खराब था। लॉक कहता है सब कुछ बहुत बढ़िया था, आदमी बड़ा खुश था, मानव बड़ा खुश था, प्रकृति बड़ी खुश थी, चीजें बड़ी अच्छी थी, तब जाके राज्य का निर्माण हुआ, ठीक है। लॉक कहता है नहीं, डंडा, हॉब्स कहता है नहीं, डंडा के लिए राज्य का निर्माण हुआ। तो लॉक हॉब्स का जस्ट उल्टा है, ठीक है, उल्टा। तो लॉक प्राकृतिक अवस्था को अच्छा मानता है, लॉक प्रकृतिवादी रूसो को माना जाता है सर, हाँ प्रकृतिवादी रूसो को माना जाता है क्योंकि उसने सोशल कॉन्ट्रैक्ट की थ्योरी दी है, ठीक है। लेकिन प्राकृतिक अवस्था कैसी थी, लॉक के अनुसार पूछा जाता है कि प्राकृतिक अवस्था कैसी थी, अच्छी मानता है, बहुत बढ़िया मानता है, कहता है मानव अच्छा था तो प्राकृतिक अवस्था ही बहुत अच्छी थी। तो लॉक प्राकृतिक अवस्था को अच्छी अवस्था मानता है। प्राकृतिक अवस्था में प्रकृति विधि विद्यमान थी, विधि एवं स्वतंत्रता के मध्य संबंध है, ठीक है। इसका मतलब क्या है, जॉन लॉक ने कहा है कि जहां विधि समाप्त होती है वह निरंकुशता आरंभ हो जाती है। तो जितने भी उदारवादी विचारक है विधि को वो स्वीकार करते हैं। जो भी उदारवादी विचारक है, चाहे वो कोई हो, वो विधियों को अधिक महत्व देते हैं। वो कहते हैं बिना विधि के न कोई सरकार की कल्पना की जा सकती है, न लोकतंत्र की कल्पना की जाती है।
तो जितने भी उदारवादी विचारक हैं सब विधि को बहुत महत्व देते हैं। कहते हैं विधि सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट है, बिना लॉ के आप कुछ नहीं कर सकते, तो ये विधि को ज्यादा महत्व देते हैं। ठीक है, कहते हैं कि प्राकृतिक अवस्था विधि विद्यमान थी और विधि जहाँ पर होगी, जहाँ पर कानून होगा, वहाँ पर स्वतंत्रता होगी। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप रोड पर गाड़ी चला रहे हो, कुछ लोग कहते हैं कि भैया रोड पर ट्रैफिक जो है रेड लाइट नहीं होनी चाहिए, आपके मन में क्या विचार आता होगा रेड लाइट क्यों लगी हुई है, क्या मतलब है रेड लाइट का बत्ती जला देते हैं, फालतू में लेट हो रहे हैं। तो लॉ है, तो रेड लाइट जब आपके लिए जलती है दूसरे लोग निकलते हैं तो आपको बुरी लगती है, तो आप इसका मतलब लॉक की बात को नहीं मानते। तो लॉक कहते हैं कि विधि जहाँ पर होगी वही स्वतंत्रता है। हर आदमी की फ्रीडम चाहिए ना, पॉजिटिव विचार की बात करो ना भाई, थोड़ी ना कि आपने क्या स्वतंत्रता स्वतंत्रता है, पॉजिटिव की बातचीत करो, मतलब जो आप चाह रहे हो वही नहीं, जो सब चाह रहे हैं वो चीज़ होनी चाहिए। इस बात को समझने की कोशिश करो, ठीक है। तो लॉक ने कहा है कि जहाँ विधि समाप्त होती है वहाँ निरंकुशता आरंभ होती है, ऐसा लॉक का मानना है। ठीक है, तो कहता है विधि का होना बहुत जरूरी है, विधि नहीं होगी वह निरंकुश शासन होगा। चलिए, लॉक मानता है कि राज्य की उत्पत्ति से पूर्व मनुष्य प्राकृतिक अवस्था में रहता था, जिसे समाज था लेकिन राज्य नहीं, अर्थात समाज का स्वरूप था लेकिन राजनीतिक संगठन नहीं था। वो मैंने आपको पहले ही बताया, बिना कानून के सब बेकार है। इसलिए तो यूपी में चुनाव हुआ, यूपी में कहा बा, तो कुछ लोगों ने कहा कि योगी बाबा का कानून बा, कुछ लोगों ने कहा कि नहीं भैया अखिलेश भैया का डंडा राज बा। तो अलग अलग चीजें हैं, these are different aspect of politics actually. तो लॉक कहता है कि जो प्राकृतिक अवस्था है उस अवस्था में जब मानव रहता था तो अच्छी थी, जिसमें समाज तथा लेकिन राज्य नहीं, अर्थात समाज का स्वरूप था लेकिन राजनीतिक संगठन नहीं थे। तो कहता है कि जो प्राकृतिक अवस्था थी उसमें समाज का स्वरूप था लेकिन पॉलिटिकल संगठन नहीं थे। तो राजनीतिक संगठन बाद में बने, जब आदमी पैदा हुआ तो समाज बनी, अच्छी समाज बनी। फॉर एग्जाम्पल मेरा जन्म हुआ, मैं पैदा हुआ, तो मेरे जमान जन्म के बाद एक अच्छी खासी सत्ता बनी, मतलब मेरा जन्म हो गया। जब मेरा जन्म हुआ तो समाज में जन्म हुआ, मेरा स्वभाव अच्छा, अच्छी समाज बनी। समाज के बाद राज्य की स्थापना करी गई है, तो राज्य ने फिर कानून बनाई और कानून के माध्यम से लोगों का कल्याण किया। तो इस स्टेटमेंट को लिख सकते हो। लोक ने माना कि राज्य की उत्पत्ति पूर्व मनुष्य प्रकृति अवस्था में रहता था, जिससे समाज था लेकिन राज्य नहीं था, अर्थात समाज का स्वरूप था लेकिन राजनीतिक संगठन नहीं था। क्लियर? अगला वाला, डनिंग के शब्दों में जिस प्राकृतिक अवस्था की लॉक द्वारा कल्पना की गई है वो प्राकृतिक सामाजिक स्थान पर प्राकृतिक राजनीतिक अवस्था है। इसका मतलब क्या है? डेनिंग कहता है कि जो लॉक ने कहा है ना, वह प्राकृतिक सामाजिक स्थान पर प्राकृतिक राजनीतिक अवस्था है। देखो सुनो, लॉक कहता है प्राकृतिक सामाजिक अवस्था, लॉक कहता है प्रकृति बनी उसके बाद समाज की स्थापना हुई। कुछ लोग कहते हैं समाज नहीं है पर राजनीति आएगी।
तो डेनिंग कहता है कि प्राकृतिक सामाजिक नहीं है, प्राकृतिक राजनीतिक है, लेकिन लॉक मानता है प्राकृतिक सामाजिक है। लॉक मनुष्य का स्वभाव अच्छा मानता है, शांतप्रिय परोपकारी मानता है, इसीलिए सारी चीजें अच्छी हैं। उसका जीवन, उसकी स्वतंत्रता, संप्रभुता, संपत्ति की सुरक्षा, प्राकृतिक अवस्था समृद्ध, संपन्न और शांतिपूर्ण थी, तो इसे अच्छी मानता है। कहता है आदमी पहले बढ़िया तरीका से रहते थे। देखो, आदमी के पास स्वतंत्रता थी, उसकी संपत्ति सुरक्षित थी और प्राकृतिक अवस्था समृद्ध, संपन्न और शांतिपूर्ण थी। लेकिन विधि का जनक कोशिश है, जनक कोशिश है सर, ये विधि का जनक कोशिश कोई नहीं है। विधि के बारे में बहुत सारे थिंकरों ने बातचीत करी है, तो ऐसा कोई थिंकर विधि का जनक नहीं है कि कानून का जनक कौन है, जनक कोई नहीं है कानून का। इस बात को आप समझो। देखो, एक सिंपल सा पॉइंट समझो। आप लोग को क्या लगता है कि राज्य की स्थापना क्यों हुई? आपने दो प्रकार की पिक्चरें देखी हैं। देखो, एक प्रकार की पिक्चरों में आपने नोटिस किया होगा, एक प्रकार की पिक्चरों में दिखाया जाता है कि राज्य की स्थापना से पहले व्यक्ति आपस में लड़ते थे, झगड़ते थे, तब राज्य बना, उसने व्यक्ति को रोका। कुछ जगह दिखाया जाता है कि व्यक्ति आपस में लड़ते नहीं थे, व्यक्ति का जो स्वभाव है वो बहुत अच्छा था, व्यक्ति आपस में लड़ते झगड़ते बिल्कुल भी नहीं थे, ठीक है, तो उसे कहते हैं प्राकृतिक अवस्था। तो प्राकृतिक अवस्था की बात करता है जॉन लॉक। जॉन लॉक कहता है आदमी कभी लड़ता ही नहीं था, आदमी अच्छा था और प्राकृतिक अवस्था शांतिपूर्ण थी। और जो, और जो, और जो ऐसे लोग हैं, देखो आपके मन में दो विचार आते होंगे कि अगर उत्तर प्रदेश से मान लो सरकार हट जाए, कल को सरकार बने ही ना, या किसी भी राज्य से सरकार कल को हट जाए, सरकार ही ना बने, जब सरकार ही नहीं बनेगी तो कैसी अवस्था होगी? कुछ लोग कहेंगे सरकार के बिना अच्छी अवस्था है और कुछ लोग कहेंगे सरकार के बिना खराब अवस्था है। अरे हाँ या ना? अरे मुकेश इधर आओ यार तुम, यार ये डस्ट से मेरे दांत से गिर रहे, तुम साफ क्यों नहीं करवाते इस लोग चीज को तुम लोग यार? सफाई वाले साफ क्यों नहीं करवाते बताओ? है क्यों?
तो यार साफ होना चाहिए ना प्रॉपर तरीके से, ठीक है भाई, ठीक है। तो ये कहता है प्राकृतिक अवस्था बड़ी अच्छी प्राकृतिक अवस्था उसको मानता है। हाँ भाई बात समझ में आई? अरे बोलो हाँ या ना, बात समझ में आई या नहीं आई? बात समझ में आई या नहीं आई? अरे हाँ या ना, अरे बोलो भाई। तो प्राकृतिक अवस्था को अच्छा मानता है जॉन लॉक, प्राकृतिक अवस्था को अच्छी मानता है, प्राकृतिक अवस्था को बढ़िया मानता है, कहता है प्राकृतिक अवस्था बहुत अच्छी है, बहुत सॉलिड है, बहुत अच्छी मानता है, इसीलिए आप इस बात को कह सकते हो ये प्राकृतिक अवस्था को अच्छी स्वीकार करता है। <coughs> जॉन लॉक के अनुसार प्राकृतिक अवस्था बहुत अच्छी अवस्था है, तो इसे अच्छी मानता है। चलिए अगला देखो, अगला देखो, ये देखो, इस अवस्था में मनुष्य को अपनी संपत्ति या व्यक्तित्व की स्वेच्छा पूर्वक व्यवस्था करने की अनिवार्य स्वतंत्रता थी। मतलब पहले उसको अपने अधीन किसी जीवन को नष्ट करने का स्वतंत्रता नहीं थी। अपराधी को दंड देने के अतिरिक्त उसे किसी दूसरे का जीवन हरण करने का अधिकार नहीं होता, नहीं उसे किसी के जीवन को स्वतंत्रता, संपत्ति को हानि पहुंचाने का अधिकार है। देखो मेरी बात को समझो, प्राकृतिक अवस्था को अच्छी मानता है जॉन लॉक। जॉन लॉक कहता है प्राकृतिक अवस्था बड़ी अच्छी थी, मतलब बहुत टॉप की थी। नहीं, प्राकृतिक अवस्था में राज्य नहीं था, प्राकृतिक अवस्था में व्यक्ति खुद रहा करते थे, तो राज्य नाम की संकल्पना नहीं थी। जॉन लॉक कहता है प्राकृतिक अवस्था बहुत बढ़िया थी और प्राकृतिक अवस्था में सिर्फ उसी को दंड मिलता था जो व्यक्ति गलत करता था। तो अपराधी को दंड देने के अतिरिक्त किसी आदमी के न तो प्राण जाते थे, उसको जीवन की स्वतंत्रता थी, संपत्ति को ना कोई हानि पहुंचाता था। देखो जॉन लॉक की तीन बातें बड़ी इंपॉर्टेंट है, स्वतंत्रता, जीवन की स्वतंत्रता और संपत्ति। तीन चीजों को वो कहता है बहुत इंपॉर्टेंट है। ना तो किसी को संपत्ति छीनेगा, ना किसी के जीवन स्वतंत्रता छीनेगा <coughs> और ना उसे छीनेगा स्वतंत्रता। तो जीवन जीने का अधिकार, स्वतंत्रता, जीवन जीने का अधिकार, स्वतंत्रता, और आती है आपकी नंबर तीसरी क्या आपकी आती है जो है बेसिकली जिसको बोलते हैं नंबर थर्ड संपत्ति। ये तीन चीजों को वो बताता है प्राकृतिक अवस्था में कोई नहीं छेड़ता था। तो ऐसा ही राज्य होना चाहिए, राज्य भी उसी प्रकार से होना चाहिए। चलिए, प्राकृतिक विद्वान की सीमा में रहते हुए अपना कार्य करने की, अपनी संपत्ति व्यक्ति को अपने इच्छा अनुसार व्यवस्था करने की स्वतंत्रता थी।
यह अवस्था समानता की, इसकी प्रत्येक को सब अधिकार समान रूप से होते, किसी अन्य के से अधिकार नहीं है। मतलब सभी को अधिकार प्राप्त होते, सभी से अच्छी मानते हैं। सभी कहते हैं प्राकृतिक अवस्था बहुत बढ़िया है और प्राकृतिक अवस्था में सभी के पास अधिकार है, यानी सबके अनुसार प्राकृतिक अवस्था बेस्ट है और प्राकृतिक अवस्था में सभी के पास अधिकार है। सभी के पास क्या है? अधिकार है। ये बात आपकी समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? अरे हाँ या ना, अरे हाँ या ना। चलिए अगला बोला, राज्य की उत्पत्ति के कारण, द ओरिजिन ऑफ स्टेट। समझो राज्य की उत्पत्ति के कारण, द ओरिजिन ऑफ स्टेट। अब इसको समझते हैं, लॉक के अनुसार राज्य की उत्पत्ति कारण क्या थे। तो अगर प्रश्न पूछा जाएगा कि लॉक प्राकृतिक अवस्था को कैसी मानता है, अच्छी मानता है, बढ़िया मानता है, बे अच्छी मानता है, टॉप मानता है, व्यक्ति के साथ अन्याय था, न्याय था, न्याय था, समाज में स्वतंत्रता थी कि नहीं थी, थी, समाज शांत था, अशांत था, शांत था। चलिए, राज्य की उत्पत्ति के कारण मनुष्यों का जीवन सामाजिक था, उसमें व्यवस्थाएं थी, उसमें सब मनुष्यों के समान थे और सभी को जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति का अधिकार प्राप्ति थी। कहता है प्राकृतिक अवस्था में सभी के पास सब कुछ था। प्रत्येक व्यक्ति आत्महित के आधार पर प्राकृतिक नियमों की व्याख्या करने लगा और प्रतिशोध की भावना से एक दूसरे को दंड देने लगा। व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के नहीं होने से लोग असुविधा के अनुभव करने लगे। तो इस बात को समझो कि राज्य की उत्पत्ति कैसे हुई। हॉब्स कहता है प्राकृतिक अवस्था बहुत बढ़िया थी, सब कुछ बहुत बढ़िया चल रहा था, यानी कि मनुष्य का सामाजिक जीवन था, मनुष्य समान थे, सभी के जीवन में स्वतंत्रता थी, संपत्ति थी, सब कुछ था, सब कुछ बहुत बढ़िया चल रहा था। लेकिन प्रत्येक व्यक्ति आत्महित के आधार पर प्राकृतिक नियमों की व्याख्या करने लगा। हर व्यक्ति ने यह कहा, हर व्यक्ति अपने बारे में सोचने लग गया, अपने बारे में सोचने लग गया और अपने अकॉर्डिंग व्याख्या करने लग गया। जैसे आपने देखा पोप आया, उसने कहा राजा बहुत बढ़िया है। हर व्यक्ति अपने अनुसार नियमों की व्याख्या करने लग गया। जब हर व्यक्ति अपने अनुसार नियमों की व्याख्या करने लग गया तो प्रतिशोध की भावना से एक दूसरे को दंड देने लग गया। कुछ लोगों ने कहा राजा भगवान पैदा करता है, राजा की बात माननी चाहिए। व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका थी नहीं, तो लोगों को इस बात का अनुभव हुआ जब एक आदमी दूसरे आदमी से लड़ने लगा तो लड़ाइयां हुई। जब हर आदमी प्राकृतिक नियमों की व्याख्या खुद अपने अनुसार करेगा तो क्या होगा, लड़ाइयां होंगी। भाई कोई कहेगा प्रकृति ये कहती है, प्रकृति वो कहती है, अच्छी चीजें चल रही थी। लेकिन जब लोगों ने अपने अनुसार प्रकृति की व्याख्या की तो लोग अपने आत्महित को सर्वोपरि करने लग गए। जब आत्महित की बात आई तो समाज की बात निकल गई, समाज की बात निकल गई तो लोगों ने कहा भैया ये बहुत गलत है। और इसी गलती के आधार पर आपको मैं एक बात बताता हूं, लोगों ने सिंपल पॉइंट बता दिया कि भैया एक काम करो, एक काम ये करो कि व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के न होने से असुविधा का अनुभव करने लगे, लोगों को दिक्कतें होने लगी, इसीलिए व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका का गठन किया गया और इसी गठन को आप राज्य कहते हो। तो हॉब्स, हॉब्स कहता है नहीं, पहले स्थिति बड़ी खराब थी इसीलिए राज्य बना। लॉक कहता है नहीं, स्थिति बहुत बढ़िया थी लेकिन लोगों में आत्महित की बात ज्यादा होने लग गई थी, इसीलिए बाद में राज्य का निर्माण हुआ। तो वो, वो क्या कहता है, वो कहता है खराब था तो राज्य बना, ये कहता है अच्छा था तब राज्य का निर्माण किया गया। तो दोनों में अंतर है। आप मुझे बताओ, मुझे पूरी उम्मीद है आपकी समझ में आ गया होगा प्यारे बच्चे, हाँ या ना? मुझे पूरी उम्मीद है आपकी समझ में आ गया होगा प्यारे बच्चे, हाँ या ना? ओ भाइयों, क्लियर नॉट क्लियर? क्लियर? एक नया फोन लिया है कंपनी के लिए।
क्लियर? बहुत सही शानदार तरीके से पढ़ाते हैं आप अभयकांत त्रिपाठी जी, बहुत तो सही है। समझ में आया कि नहीं आया? ये बताओ, समझ में आया कि नहीं आया? दोबारा बोल रहा है भाई, राज्य की उत्पत्ति क्यों हुई? क्वेश्चन पूछा जाएगा राज्य क्यों बना, तो कुछ लोग कहते हैं राज्य इसलिए बना सब कुछ खराब था, कुछ लोग कहते हैं राज्य तब बना सब कुछ अच्छा था। तो लॉक के अनुसार राज्य <laughs> राज्य की उत्पत्ति तब हुई जब राज्य की उत्पत्ति तब हुई जब बेसिकली उत्पत्ति राज्य की तब हुई जब सब कुछ अच्छा था, सब कुछ बढ़िया चल रहा था, कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन लोगों के बीच में आत्महित की भावना आ गई थी, उसकी वजह से लड़ाइयाँ हो रही थी। हॉब्स कहता नहीं सब कुछ <coughs> खराब था, लोग कहते सब कुछ बहुत अच्छा था, लोगों की आत्महित की भावना आई तो लोगों ने महसूस किया कि कार्यपालिका होनी चाहिए जो नियमों को लागू करे, व्यवस्थापिका होनी चाहिए जो नियम बनाए, ठीक है, इसीलिए। चलिए, तो ये हो गया लॉक का राज्य की उत्पत्ति के कारण। ये राज्य की उत्पत्ति के कारण है। जीवन स्वतंत्रता संपत्ति खतरे में पड़ने लगी। जब लोग आपस में लड़ने लगे और लोग लड़ने लगे तो लोगों को लगा कि भाई कोई कानून ही नहीं है, तो विधि के शासन की आवश्यकता पड़ी। जब विधि नहीं होगी तो जीवन स्वतंत्रता और संपत्ति खतरे में पड़ने लगेगी, और लॉक इन तीनों को बहुत इंपॉर्टेंट मानता है। तो इसलिए लॉक ने कहा इन असुविधाओं से रक्षा पाने के लिए प्रत्येक व्यक्ति सामाजिक समझौते के द्वारा राज्य के निर्माण की बात सोचने लगा और अपने जीवन स्वतंत्रता संपत्ति पारस्परिक रक्षा के लिए राज्य के निर्माण करने के लिए तत्पर रहा। फिर राज्य का निर्माण किया गया। तो यही पॉइंट है, सब जानते हैं इस बात को कि राज्य का निर्माण तब किया गया जब व्यक्ति को लगा कि चीजें ठीक नहीं चल रही हैं, चीजें अच्छी नहीं चल रही हैं, व्यक्ति की स्वतंत्रता सम, स्वतंत्रता संपत्ति और जीवन की रक्षा खतरे में पड़ गई है, तो राज्य की आवश्यकता पड़ी। लेकिन प्राकृतिक अवस्था अच्छी थी, प्राकृतिक अवस्था खराब नहीं थी, प्राकृतिक अवस्था बहुत अच्छी थी। इस बात को दिमाग के अंदर बैठा के रखो, ये हमेशा लॉक कहता है। आइए, तो ये आपका आज टॉपिक पूरा खत्म हो गया जॉन लॉक के बारे में। ये जॉन लॉक का पूरा का पूरा चैप्टर यहाँ से क्लोज हो गया। प्राकृतिक अवस्था को जॉन लॉक अच्छा मानता है। अब मैं इसे पीपीटी नंबर टू सेंड करता हूँ। किसी प्रकार का कोई डाउट है तो आप मुझसे पूछ लेंगे, किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो आप मुझसे पूछ लेंगे, ठीक है। ये आपका चैप्टर नंबर टू जो है ये ऑब्वियसली फिनिश हो चुका है। इसमें किसी प्रकार का डाउट संबंधी कोई बात है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। क्या कहा मैंने? कोई डाउट है किसी को तो आप मुझसे पूछ सकते हो। अब आपका नंबर टू चैप्टर यहाँ से स्टार्ट हो गया है, ठीक है, क्लियर? ओ मेरे भाई क्लियर?
क्लियर? क्लियर? चलिए स्विच, स्वार्थी की भावना, फोन दिखाइए नया वाला। ये नया वाला फोन है यार, वन प्लस का फोन है, हमने कॉलिंग के लिए दिया है, किस पे कॉलिंग की जा सके। कोई अच्छा स्टाफ रखेंगे मुखर्जी नगर में, उसके माध्यम से इस पे कॉलिंग वॉलिंग कराएँगे। फ़ोन बहुत अच्छा है, ढंग का काम कर रहा है, सारी चीज़ें बहुत अच्छी हैं इस फ़ोन में। क्लियर? अरे मुकेश इधर आओ, इस फ़ोन को बंद करो यार, ये कैसे बंद होगा, ये कैसे बंद होगा, इसकी बटन काम नहीं करती क्या?
चालू
ठीक है भाई, ये पानी पिला दे गिलास, खत्म भाई। चलो नॉर्मल ले आओ यार। सर और पढ़ाइए, यहाँ तक का सब क्लियर हो गया? पहले ये बताओ,
जी।
यहाँ तक का सब क्लियर हो गया भाई? इस गेट को बंद करना, स्मेल कैसे आती खतरनाक सी।
इससे इसमें आ ही रही है, पता नहीं क्या आ रही है।
हाँ भाई, लॉक का पार्ट टू पढ़ोगे? चलिए लॉक का पार्ट टू पढ़ा रहा हूँ, टेंशन क्यों ले रहे हो आप?
लॉक का पार्ट टू पढ़ा रहा हूँ, लॉक का पार्ट टू, यस सर। तो लॉक के पार्ट टू में सिर्फ क्वेश्चन है, खत्म हो गया लॉक। लॉक का पार्ट टू मैंने भेज दिया है। चलो एक बार जरा जो के एमसीक्यूज कर लो। यस सर, आओ लॉक के एमसीक्यूज कर लो बस, आ जाओ लॉक के एमसीक्यूज कर लो, जॉन लॉक के एमसीक्यूज कर लो, ठीक है, जॉन लॉक के एमसीक्यूज कर लो। चलो भाई, ये किसके हैं? प्लेटो के क्वेश्चन कहाँ से आ गए? इसमें तो कुछ है ही नहीं। चलो लॉक के बारे में इतना ही है, कुछ है नहीं लॉक के बारे में इसके अलावा। ये फाइल नंबर टू मुझे लगता है खाली भेज रखी है, एक बार मैं फिर से चेक कर लेता हूँ क्योंकि इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, ये ब्लैंक भेजी हुई है। एक मिनट जरा मैं चेक कर लेता हूँ, एक मिनट रुक जाइए बस सभी लोग। हाँ हाँ,
काम नहीं कर रही इसकी।
जॉन लॉक, एक सेकंड रुकिए। जॉन लॉक मनुष्य को अच्छा मानता है, हॉब्स मनुष्य को लोमड़ा मानता है। हाँ, लोमड़ा मानता है, खराब मानता है। वो कहता है आदमी बड़ा नीच है, निकम्मा है, खराब है। ठीक है, चलिए कुछ और चीज़ मिली है, लो लॉक के कुछ और पॉइंट भेज देता हूँ आपको मैं, कुछ और लॉक के बारे में ऐसे भी एक बार देख लीजिए।
चलिए कुछ और भेज रहा हूं मैं, देखो एक बार जरा खत्म कर देते हैं चीजों को ना। आइए आइए देखिए भाई, ठीक है, चलिए जिससे कि आप आगे बढ़ा के आप लोग देख लेना। तो लॉक को आज पूरा ही जॉन लॉक फिनिश, कुछ कुछ चीजें हैं जॉन लॉक की ना, एक बार देख लो, ठीक है, एक बार जरा देखेंगे सभी के सभी। देखो सामाजिक समझौता, सोशल कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है, लॉक का सामाजिक समझौता क्या है, इसको एक बार जरा नोटिस करेंगे कि लॉक सामाजिक समझौता के बारे में क्या कहता है, यानी लॉक का सामाजिक समझौता क्या है, सोशल कॉन्ट्रैक्ट के बारे में लॉक क्या सोचता है, इसको एक बार सभी के सभी विद्यार्थी देखेंगे। देखो लॉक का सामाजिक समझौता क्या है, तो लॉक का सामाजिक समझौता बेसिकली ये है कि जब मनुष्य की स्वतंत्रता इस पर दिक्कत आने लगी तब मनुष्य ने सामाजिक समझौता किया। वो व्यक्ति को सुरक्षा प्रदान करता है, प्राकृतिक अवस्था में असुविधाओं को बचने और अपनी व्यक्तिगत संपत्ति की रक्षा करने के लिए सामाजिक समझौते का सहायता लिया गया। समझौता प्रत्येक व्यक्ति का सभी व्यक्तियों के साथ होता है, इसी तरह समझौते का स्वरूप सामाजिक है, यानी कि सोशल कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है। देखो ये कहता है पहले सब बहुत अच्छा चल रहा था, जब लोगों के बाद दिक्कतें आई, लोगों की अपनी स्वहित बहुत ज्यादा होने लगे, तब लोगों ने आपस में बैठे निर्णय लिया कि हम एक कानून का निर्माण करते हैं। तो सामाजिक समझौता बेसिकली कहा कि राज्य के निर्माण के लिए सामाजिक समझौता हुआ, लोगों ने आपस में मिलकर अपनी बातचीत करी और लोगों ने अपनी बातचीत करके ये निर्णय लिया, डिस्कस किया कि हम लोग इकट्ठे होते हैं और भैया एक ऐसी चीज का निर्माण करते हैं जो कि हमारे लिए नियम बनाएगी, उन नियमों के अनुसार हम चलेंगे, विधि बनाएगी, उन विधियों के अनुसार हम चलेंगे। इस प्रकार के नियमों के निर्माण करने की इसने बातचीत कही। तो उसे आप लोगों ने नाम दिया सामाजिक समझौता, उसे आप नाम देते हो सोशल कॉन्ट्रैक्ट, सामाजिक समझौता। यहां तक की बात समझ में आई या नहीं आई? देखो तो सामाजिक समझौता, अब ये आप छोड़ो, ये जो है ये पॉइंट जो है ये बेसिकली मैं बताऊं क्या है। चलो कि लोगों ने क्या किया कि जब राजा की सरकार थी तो राजा की सरकार को अच्छा ना मान के उन्होंने विधि की सरकार की स्थापना की बात करी। तो सामाजिक समझौता हॉब्स का पूछा जाता है तो किस प्रकार का है कि लोगों ने आपस में समाज का निर्माण किया और आपस में जान पूछ के लोगों ने अपने नियमों का निर्माण किया और उन नियमों के माध्यम से अब सरकार चलेंगी, तो आप इसको सामाजिक समझौता के नाम से जानते हैं, that is called the social सामाजिक समझौता। ठीक है, प्रत्येक व्यक्ति उन प्राकृतिक अधिकारों का परित्याग करता है जिनके कारण प्राकृतिक अवस्था में अराजकता और अवस्था फैलती है। ठीक है, हॉब्स के सामाजिक समझौते में प्रत्येक व्यक्ति अपने सभी अधिकारों को व्यक्ति और व्यक्ति समूह के समर्पित करता है। कहा कि देखो हॉब्स कहता है कि देखो हमारा जो प्राकृतिक अधिकार थे जब सामाजिक समझौता हुआ तो सामाजिक समझौते में हर आदमी ने एक निर्दिष्ट बात फिक्स कर ली, कुछों को अपने अधिकार दे दिए, कुछों ने अपने अधिकार ले लिए। तो सामाजिक समझौता एक अच्छी स्थिति है, एक बहुत ही अच्छी, बहुत ही बढ़िया स्थिति जिसमें लोगों ने अपने अधिकारों को एक जगह इकट्ठा कर दिया। देखो एक बात समझो यार, आप, हम और हम सब राज्य में रहते हैं, हमें ऊपर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है, बाबा योगी मुख्यमंत्री है, तो ना तो नरेंद्र मोदी ने हमें पैदा किया, ना बाबा योगी ने हमें पैदा किया। हम लोगों ने आपस में सामाजिक समझौता किया कि राज्य के अनुसार हम रहेंगे। नहीं काय की सरकार, काय का विधानमंडल, काय की पुलिस में, हम तो नंगे भूखे नंगे पैदा हुए थे, कोई हमें रोक सकता है क्या? आपको लगता है भाई आदमी आदमी को नियंत्रित कैसे कर सकता है? उसके बाद ज्यादा पावर है हमसे, नहीं ना, उसको हमने पावर दी है। तो सामाजिक समझौता क्या है? सोशल कॉन्ट्रैक्ट ये है कि लोगों ने आपस में बैठकर बोला कि एक कार्यपालिका बनेगी जिसमें हम चुनाव करेंगे, जो उस चुनाव को जीत जाएगा वो उस कार्यपालिका का प्रधान होगा। इसलिए बाबा योगी आज तुम्हारे ऊपर कानून चला रहे हैं। एक व्यवस्थापिका होगी जो हमारे लिए नियम बनाएगी और उन नियमों से पूरा राज्य चलेगा। एक न्यायपालिका होगी जो ये देखेगी कि उसके साथ गलत तो नहीं हो रहा है। तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट के माध्यम से, सामाजिक समझौते के माध्यम से इन सारी चीजों का निर्माण हुआ। सामाजिक समझौते के माध्यम से, सोशल कॉन्ट्रैक्ट के माध्यम से ये सारी की सारी चीजें बनी हैं। इसीलिए वर्तमान में आज आप जो लोग देख रहे हो, राज्य का निर्माण व्यक्ति ने अपनी सुविधा के लिए किया था, जिससे व्यक्ति को अच्छा महसूस हो, आपकी संपत्ति की रक्षा हो, आपके जीवन की रक्षा हो, आपको स्वतंत्रता मिल सके। इसीलिए इन सारी चीजों को देखते हुए, इन सारी चीजों के माध्यम से राज्य का निर्माण किया गया था। क्लियर भाई? अरे हाँ या ना? क्लियर? अरे भाई क्लियर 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 ना? कोई डाउट नहीं रहना चाहिए मन में। चलो, दूसरी ओर लॉक सामाजिक समझौते को प्रत्येक व्यक्ति को अपने कुछ अधिकारों को संपूर्ण समाज को सौंपता है। बिल्कुल सौंपता है यार, आपके अधिकार समाज के पास चले गए। देखो लाइफ है, लिबर्टी और प्रॉपर्टी है, ये तीन इंपॉर्टेंट चीजें हैं, जिंदगी, लिबर्टी और प्रॉपर्टी। लाइफ, लिबर्टी और प्रॉपर्टी को लॉक सबसे इंपॉर्टेंट मानता है। कहता है लाइफ, लिबर्टी और प्रॉपर्टी, लाइफ, लिबर्टी और property, Locke government must protect natural rights. Life, liberty और प्रॉपर्टी, इसी के लिए लोगों ने क्या किया कि अपने प्राकृतिक अधिकारों को समाज को सौंपा और समाज ने प्राकृतिक अधिकारों की सुरक्षा और गारंटी देकर एक राज्य का निर्माण किया। समाज का स्थापना हुई और कहा कि किसी आदमी की लाइफ, लिबर्टी और प्रॉपर्टी को नुकसान नहीं होगा, और लोगों ने अपने अधिकारों को राज्य को सौंप दिया। अब एक बात बताओ, मैंने शर्ट पहन रखी है, तो मन कर रहा है मैं ना पहनूं, ये समाज ने निर्णय बनाया ना, समाज ने नियम बनाए बाबू। तो आप वोट डालने गए, अब एक बात बताओ, कोई आदमी वोट नहीं डालता, ठीक है, ना डाले, उसे मतलब नहीं है बाबा योगी कौन है, प्रधानमंत्री कौन है, ना रहे, फिर भी वो आदमी रोड पर जब चलता है तो उसे कानून का पालन करना पड़ता है। बोलोगे सर हाँ या ना? उसे कानून का पालन करना पड़ता है। अब जब उसे कानून का पालन करना पड़ता है तो क्यों करना पड़ता है? क्योंकि राज्य में नियम है, ठीक है। तो अब जो नियम है ये व्यक्तियों ने आपस में मिलजुल कर बनाए हैं, ये बात आप समझ लीजिए, ये बात आप जान लीजिए। तो इसमें कोई प्रकार की किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए, इस बात को आप समझने की कोशिश कीजिए। चलिए अगला वाला, व्यक्ति इन अधिकारों को राज्य को हस्तांतरित न करके मौलिक अधिकारों के रूप में अपने पास रखता है ताकि वो राजनीतिक शक्ति की मर्यादित कर सके। ठीक सी बात है, कोई बड़ी चीज नहीं है, ठीक सा पॉइंट है। केटल का मत है कि लॉक समझौता विशिष्ट उद्देश्य के लिए सीमित है, हॉब्स के समझौते के सामान्य शासन में व्यापक नहीं है। देखो इसको समझना क्यों। गेटल कहता है कि लॉक का समझौता विशिष्ट उद्देश्य के लिए सीमित है, हॉब्स के समझौते के समान सामान्य और व्यापक नहीं है। हॉब्स कहता है कि आदमी इसीलिए आदमी से मिला क्योंकि आदमी आदमी से मिलके मर रहा था। आदमी नीच होता है, निकम्मा होता है, डंडा चाहिए, और डंडे के लिए राज्य की स्थापना हुई। डंडा तो लॉक कहता है अरे आदमी नीच था, हॉब्स कहता है निकम्मा हरामी था आदमी, डंडे के चक्कर में राज्य बनाया, डंडे के चक्कर में, ठीक है। तो ये गेटल कहता है कि भाई लॉक का सब कुछ बढ़िया है लेकिन हॉब्स के अनुसार नहीं है, तो हॉब्स की बात नहीं है। समझौते द्वारा निर्मित राज्य के कार्य, कि राज्य क्या क्या करेगा, अब क्या क्या करेगा, तो विधि व्यवस्था बनाए रखेगा, सेकंड शस्त्रों के आक्रमण से रक्षा करेगा। देखो विधि व्यवस्था बना रहा है, आक्रमण से रक्षा कर रहा है, लॉ एंड ऑर्डर बनाएगा। तो राज्य का जो है, अगर आपसे एक वर्ड में पूछा जाए कि लॉक का राज्य किस प्रकार का राज्य है, तो लॉक का राज्य कल्याणकारी राज्य है। कैसा है प्यारे बाबू? कल्याणकारी। लॉक का जो राज्य है ये वेलफेयर स्टेट है, ठीक है, कल्याणकारी राज्य। लॉक का राज्य कल्याणकारी राज्य है, ठीक है, ठीक है। तो लॉक की गवर्नमेंट कैसी है? कल्याणकारी गवर्नमेंट है। कल्याणकारी गवर्नमेंट क्या क्या करती है? तो कल्याणकारी गवर्नमेंट आपको शिक्षा देगी, आपको कानून देगी, व्यवस्था देगी, सब कुछ करती है। तो लॉक की गवर्नमेंट कैसी है? कल्याणकारी गवर्नमेंट है। लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना की लॉक बातचीत करता है। सरकार के तीन अंग अंग होंगे लॉक के अनुसार, एक तो जुडिशरी होगी, एक आपकी एग्जीक्यूटिव होगी, एक आपकी विधानमंडल होगी। तो लॉक ने सरकार के तीन अंग बताए, कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका। ठीक है, बात समझ में आ गई। विधायिका की सर्वोच्च शक्ति बताइए, कहा कि विधायिका के पास संपूर्ण पावर होती है, पूरी विधायिका उसके अनुसार ही चलती है। दिस कौन?
बात समझ में आई भाई, यहाँ तक नहीं आई? बताओ भाई, क्लियर ना? क्लियर ना? पॉइंट क्लियर है। तो विधायिका सर्वोच्च शक्ति होती है जो विधि का निर्माण करती है। तो लॉक ने कहा कि विधायिका सर्वोच्च शक्ति है क्योंकि विधायिका विधि का निर्माण करती है। सरकार में विधायिका सर्वोच्च होगी। समुदायों का मूल उद्देश्य प्राकृतिक विधि है। व्यक्ति की प्राकृतिक अधिकार ज्यादा महत्वपूर्ण होते हैं, ठीक है। तो लॉक ने कहा कि देखो तीन चीजें होंगी, कार्यपालिका, न्यायपालिका, विधायिका। विधायिका सबसे इंपॉर्टेंट होगी। व्यक्ति ज्यादा महत्वपूर्ण है या समुदाय का महत्व ज्यादा है? तो कहा कि व्यक्ति का महत्व ज्यादा है। उदारवादी होते हुए मध्यमकालीन विचारों से प्रभावित थे। तो ये कहते थे कि व्यक्ति क्या करेगा, उदारवादी थे और व्यक्ति विधायिका बनाएगा और विधायिका के माध्यम से सभी प्रकार की चीजें चलेंगी, ऐसा जॉन लॉक का मानना था। तो जॉन लॉक कैसे थे? लिबरल थिंकर थे। कैसे थे बेटा? लिबरल विचारक थे, उदारवादी विचारक। बात समझ में आ रही है नहीं आ रही है? गुरुजी मैं क्लास के बाद कॉल कर रहा हूँ, ठीक है। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? उदारवादी विचारक थे। सरकार में विधियां सर्वोच्च होंगी, ये वो कहते थे, ठीक है बेटा। सरकार में विधियां सर्वोच्च होंगी। क्लियर? चलिए, राज्य की प्रकृति, नकारात्मक राज्य, पुलिस राज्य, रात्र प्रहरी राज्य और हस्तक्षेपी राज्य। तो अब राज्य की प्रकृति कैसी होगी, ये बात समझ में आ गई नहीं? पहले ये बताओ सभी के, ये वाली कि विधायिका सर्वोच्च होगी। आप एक लाइन लिखो, कुछ मत लिखो, लॉक के तीनों अंगों में विधायिका सर्वोच्च है, बस। इसके बाद कुछ नहीं पूछेगा यूजीसी नेट में, ये चीजें अलग है। विधायिका सर्वोच्च होगी लॉक के तीनों अंगों में, बस ये पॉइंट लिख लो, इसके बाद कुछ जरूरी नहीं है। अगली बात पे आओ। अगला जॉन लॉक क्या कहता है, ये तुम्हें ओपी गाबा में कुछ नहीं मिलेगा। ओपी गाबा से बहुत बाहर की चीजें जो मैंने प्रिपेयर करवाई है। ओपी गाबा की किताब में दो पेज हैं लॉक के ऊपर, ये बहुत बड़ी चीज है जो मैं बता रहा हूँ। ये टू द पॉइंट है, यूजीसी नेट पूछता है। ये मैंने ऐसे नोट बनवाए कि यूजीसी नेट इससे बाहर नहीं जाता कभी भी। राज्य की प्रकृति नकारात्मक राज्य, पुलिस राज्य, रात्र प्रहरी राज्य, हस्तक्षेपी राज्य। देखो राज्य के कई प्रकार के नेचर है। एक होता है नकारात्मक राज्य, जैसे नॉर्थ कोरिया, डंडा मारो डंडा मारो डंडा मारो, नकारात्मक राज्य है नॉर्थ कोरिया। पुलिस राज्य, जैसे कहते हो ना कि जो राज्य डंडा लॉ कानून की व्यवस्था करे, बाकी उसे कल्याण से कोई मतलब ना हो, उसे कहते हैं पुलिस राज्य। रात्र प्रहरी राज्य, जो लोगों की रात को रक्षा करे, बस कोई मतलब ना हो। एक होता है हस्तक्षेपी राज्य, जो किसी में हस्तक्षेप ही ना करे, जैसे अमेरिका वगैरह हो गया, हस्तक्षेपी राज्य है। लेकिन वर्तमान में जो राज्य चल रहा है वो अहस्तक्षेपी प्लस लोक कल्याणकारी राज्य है। तो वर्तमान में राज्य का कोई रूप जो है टिक नहीं पाया। लॉक कहता है राज्य के चार रूप होंगे, ठीक है, सकारात्मक होगा, नकारात्मक, पुलिस और रात प्रहरी, हस्तक्षेपी राज्य। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट है लॉक कहता है राज्य कैसा होना चाहिए, तो लॉक के अनुसार जो राज्य होना चाहिए, लॉक बोलता है कि भैया जो राज्य होना चाहिए वो राज्य देखो ऐसा होना चाहिए, द प्राइमेसी ऑफ इंडिविजुअल, हर आदमी को महत्व दे, इकोनॉमिक लेजिस्फेयर, किसी को आर्थिक रूप से राज्य बहुत हस्तक्षेप ना करे, ठीक है। सेकंड है the rationality of human nature, आदमी के स्वभाव को स्वीकार करे, इंडिविजुअल फ्रीडम होनी चाहिए, तो ये इट शुड बी स्टेट। तो इसे कहते हैं लोक कल्याणकारी राज्य। तो वर्तमान के जो लोक कल्याणकारी राज्य हैं, अमेरिका है या जो भी लोक कल्याणकारी राज्य हैं जिसे आप बोलते हैं वेलफेयर स्टेट, ठीक है, तो इसकी स्थापना की बात करता था लॉक कि ऐसे राज्य बनना चाहिए जो आदमी की स्वतंत्रता पे अधिक महत्व दे, संपत्ति को छीने ना, ऐसे राज्य की स्थापना की बात करता है। तो लॉक का जो राज्य है, एक लाइन में लिखोगे कि लॉक का राज्य लोक कल्याणकारी कंप्लीटली राज्य है। रेशनलिटी ऑफ ह्यूमन नेचर, तो अमेरिका क्या करता है, अमेरिका के अंदर ये सारी चीजें हैं भाई। अमेरिका, अ, प्राइमे जो है प्राइमेसी इंडिविजुअल को ध्यान देता है, इकोनॉमिक लेजिस्लेचर की नीति अपनाता है। समाजवादी राज्य ऐसा नहीं है। समाजवादी राज्य क्या करता है, वो आर्थिक रूप से हस्तक्षेप करता है, लेकिन लोक कल्याण का ही राज्य ऐसा नहीं करता। लॉक का राज्य किसी प्रकार से आदमी के जीवन में हस्तक्षेप नहीं करेगा। लॉक का एक ही बात कहना था, कानून बनेंगे, कार्यपालिका लागू करेगी, न्यायपालिका न्याय करेगी, लेकिन व्यक्ति के जीवन में किसी प्रकार से लॉक का राज्य हस्तक्षेप नहीं करेगा, ऐसा लॉक का मानना था। ठीक है, मुझे उम्मीद है आपकी समझ में सारी चीजें आ चुकी हैं। ये तो खैर प्राकृतिक नियम, हरित क्रांति, धार्मिक विचार, शिक्षा पे विचार, व्यक्तिवाद। अभी तो यार लॉक के काफी सारे इंपॉर्टेंट लॉक के विचारों की आलोचना, लॉक की रचना है। तीन, बेंथम। एक दिन क्लास और ले लेंगे लॉक पर, ज्यादा हो जाएगा आपके, आज ही खत्म कराएँ, बताओ भाई। एक क्लास और ले लेंगे लॉक पर, जिससे कि लॉक को आप कंप्लीटली पढ़ पाओ, ठीक है, क्योंकि लॉक के काफी सारे विचार हैं अभी। तो लॉक का यहाँ तक समझ लो आज, जब आगे कल मैं पढ़ा दूँगा, आज इतना ही काफी है, ठीक है मेरे प्यारे भाइयों, आज इतना ही काफी है, अब ज्यादा मेरा मन भी नहीं कर रहा है पढ़ाने का सा। तो लॉक के सामाजिक समझौते की विशेषताएँ, जहाँ तक आपने लिख लिया है, बहुत कुछ लिख लिया, इसके ऊपर लिखोगे तो बहुत ज्यादा चीजें जो है अलग-अलग टाइप नेचर की हैं। लॉक का सामाजिक समझौता कैसा था? समझौता जनता की सहमति पर आधारित था, सभी अधिकारों का त्याग नहीं करता था। चलो देख लो एक बार और, क्लियर सर? देखोगे आगे पढ़ोगे, क्लास पानी पिला दो यार। यहाँ तक पहले आप नोट डाउन कर लो सारी की सारी चीजों को, इससे मैं आगे बढ़ूँगा फिर। लो, है सब नहीं, मैं कर लूँगा। हाँ भाई, लो मैं कर लूँ। क्लियर? ओ बताओ भाई, ये क्लास हो रहे ना अभी? मेरे जो कपड़े रखे हैं उसमें प्रेस हो रहे हो?
वही तुमसे पूछ रहा हूँ पैर करेगा।
क्या बताऊँ मुझे तो फ़ोन में कपड़े साफ़ नहीं कौन से कपड़े ये।
चलो भाई, अब आज यही ख़त्म करते हैं, कल मिलते हैं आपसे, ठीक है? कल तो मतलब मैं जोधपुर में होऊंगा तो परसों मिलेंगे शाम को पाँच बजे, ठीक है? आज लॉक को यहीं पे ख़त्म करता हूँ मैं, बाय। हेलो नमस्कार, पॉलिटिकल साइंस में स्वागत है भाई आप सभी का। कैसे हैं आप सभी? आपकी होली की छुट्टी होने वाली है, इसलिए मैंने सोचा कि उस क्लास लेके जाऊं जिससे कि आप इतने नुकसान आ, में ना रहें और आप इतना मुझे परेशान, खुद को परेशान ना करें। Happy Holi to all of you guys. आइए चलिए, स्वागत है आज सभी का आज की क्लास में। तो आज एक्चुअली जो क्लास है ना, इसमें तो हम लॉक को ख़त्म कर देते हैं, जॉन लॉक का टॉपिक ख़त्म कर देते हैं, जिससे कि आपको थोड़ा बेनिफिट मिले बाद में क्लास देखने में। तो जॉन लॉक क्या है इसके बारे में एक बार सभी के सभी जानिए। देखो, तो जॉन लॉक ने जो राज्य की प्रकृति के बारे में बात करी, जॉन लॉक ने आदर्श, जॉन लॉक का जो राज्य है कल्याणकारी राज्य है, और कल्याणकारी राज्य की प्रकृति में जॉन लॉक कहता है कि राज्य नकारात्मक राज्य होता है, एक पुलिस राज्य होता है, एक रात प्रहरी राज्य होता है, एक हस्तक्षेप कार्यवादी राज्य होता है। जॉन लॉक कहते हैं राज्य हस्तक्षेप तो करेगा, लेकिन जॉन लॉक का जो राज्य है वो लोक कल्याणकारी राज्य है। तो जॉन लॉक का जो राज्य का सिद्धांत है वो कैसा है? वो कहता है कि लोक कल्याणकारी राज्य है। ये मैं आपको पढ़ा चुका कि जॉन लॉक बात करता है वेलफेयर स्टेट कॉन्सेप्ट के बारे में। वो कहता है कि कॉन्सेप्ट जो होना चाहिए होना चाहिए वेलफेयर स्टेट का, यानी कि लोक कल्याणकारी राज्य की बात करता है। नोटिफिकेशन सभी को भेजना, ऑल क्लासेस, ठीक है, पॉलिटिकल साइंस लैब, ठीक है, तो नहीं पॉलिटिकल साइंस लैब, तो सभी की बात करता है, सभी की बात करता है। जॉन लॉक कहता है कि लोक कल्याण का ही राज्य होना चाहिए, पॉलिटिकल साइंस, ठीक है। और लोक कल्याण का ही राज्य के सिद्धांत में वो बोलता है कि ऐसा राज्य जो सभी का कल्याण करे। तो ना तो जॉन लॉक का राज्य नकारात्मक है, ना पुलिस है, ना रात प्रहरी, ना हस्तक्षेपवादी राज्य है। हालांकि हस्तक्षेपवादी राज्य जो होते हैं वो जॉन लॉक ने सपोर्ट किए, लेकिन हस्तक्षेप करता है लोक कल्याण के माध्यम से। जॉन लॉक का राज्य जो है वो लोक कल्याणकारी राज्य है। अब देखो, आपको जो लॉक ने ये कहा कि देखो राज्य का निर्माण कैसे हुआ, ये मैंने आपको पढ़ाया कि राज्य का निर्माण हुआ सामाजिक समझौते के माध्यम से। सोचता है कि राज्य का निर्माण क्यों हुआ? लोग कहते हैं प्राकृतिक स्थिति बहुत बढ़िया थी, लोग बड़े ईमानदार थे, अच्छे थे, और मनुष्य बड़ा अच्छा प्राणी होता है, लेकिन लोगों के बीच में ना बहुत ज्यादा खुद का स्वार्थ आने लग गया, ठीक है, लोगों के मन में खुद का स्वार्थ आने लग गया। जो लोगों के मन में खुद का स्वार्थ आने लग गया, खुद की भावना लोगों के मन में आने लग गई, तो खुद के स्वार्थ की वजह से लोग परेशान हो गए। इसीलिए क्या हुआ, सामाजिक समझौता हुआ, उसके बाद राज्य का निर्माण किया गया। तो राज्य के निर्माण में सामाजिक समझौते की विशेषताएं क्या क्या है? लॉक के सामाजिक समझौते के अंतर्गत दो समझौते किए जाते हैं। समझौता जनता की सहमति पर आधारित, यानी कि दो प्रकार के समझौते किए जाते हैं। लॉक दो प्रकार के समझौतों की बातचीत करता है, यानी लॉक दो प्रकार के समझौतों की बातचीत करता है। लॉक के सामाजिक समझौते के अंतर्गत दो समझौते किए जाते हैं।
दो सोशल कॉन्ट्रैक्ट है, टू सोशल कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है। समझौता जनता की सहमति के आधार पर। लॉक कहता है कि जनता ने क्यों राज्य का निर्माण किया? भाई राज्य का निर्माण जनता ने किस आधार पर किया? तो राज्य ने, जनता ने राज्य इसलिए बनाया क्योंकि लोगों में आपसी की भावनाएं आ गई थी, लोग आपस में बातचीतों को मान नहीं रहे थे, लोगों को लग रहा था कि अपने स्वार्थ हित को लोग ज्यादा भाव दे रहे थे, ठीक है। तो लॉक के सामाजिक समझौते दो किए जाते हैं, जनता की सहमति के आधार पर, एक सभी अधिकारों का त्याग नहीं, शासक समझौते का एक पक्ष और सीमित सरकार। देखो लोगों ने सामाजिक समझौता क्यों किया, इसका एक डायमेंशन एग्जाम में कभी कभी पूछा जाता है कि जॉन लॉक ने कहा कि लोगों ने सामाजिक समझौता किया, क्यों किया, भाई लोगों को क्यों सामाजिक समझौता करना पड़ा, इसके पीछे कारण क्या था, what was the reason behind it कि people have to do the social contract. समझौते का जनता की सहमति, जनता ने सहमति जताई क्योंकि लोगों की आपसी हित ज्यादा बढ़ रहे तो जनता ने सहमति जताई, इसलिए लॉक ने समझौता किया। दूसरा, सभी अधिकारों का त्याग नहीं, लॉक ने कहा कि जितने भी अधिकार हैं उनका त्याग नहीं करना पड़ेगा, इसलिए सामाजिक समझौता किया। शासक समझौता का एक पक्ष, ठीक है, समझौता शासक के साथ समझौता करना एक पक्ष था कि जनता ने अपना पक्ष रखा। सीमित सरकार, लॉक ना सीमित सरकार की बात करता है, गवर्नमेंट जो होनी चाहिए वो सीमित होनी चाहिए, यानी बहुत ज्यादा सरकार को लोग महत्व नहीं देता, कहता है वो सीमित सरकार होनी चाहिए, लिमिटेड गवर्नमेंट होनी चाहिए। लिमिटेड गवर्नमेंट का मतलब ऐसी गवर्नमेंट जो लिमिटेड हो, गवर्नेंस जो है अत्यधिक होनी चाहिए। इसलिए मोदी साहब ने जो फैसला दिया कि लिमिटेड गवर्नेंस मैक्सिमम गवर्नेंस, ठीक है, या मिनिमम गवर्नमेंट मैक्सिमम गवर्नेंस, तो इसका मतलब यही होता है कि आप सरकार की कम चलाओ और शासन अच्छे से करो। तो ये लॉक का कॉन्सेप्ट है, ये आप समझ लेना। बड़े ध्यान से एग्जाम में पूछा जाता है कि इसका क्या कारण था। सर सामान पैक कर लो जाके आप। सरकार पर दोहरा नियंत्रण, सरकार पर दोहरा नियंत्रण कैसे? क्योंकि इसके पीछे कारण यह है क्योंकि सरकार पर दोहरा नियंत्रण होता है क्योंकि सरकार जनता के द्वारा नियंत्रित रहती है, तो सरकार पर दोहरा नियंत्रण हो जाता है। अटल समझौते, बहुमत का शासन, जनता का विद्रोह करने का अधिकार। तो इसका जो सामाजिक समझौता है, इस सामाजिक समझौते में जनता को विद्रोह करने का अधिकार दिया गया है। जनता इसमें विद्रोह कर सकती है किसी भी लेवल पर, जनता को पूरा पूरा राइट है, वो विद्रोह कर सकती है, उसके अधिकार को इसमें रखा गया है, ठीक है। तो ये इसका जॉन लॉक का सामाजिक समझौता है। चलिए अब देखो प्राकृतिक नियमों के बारे में लॉक ने क्या कहा है, तो कभी-कभी पूछता है, तो मैंने आपको बताया कि जॉन लॉक के प्राकृतिक नियम में दुनिया कैसी थी, बड़ी अच्छी दुनिया थी। लॉक के अनुसार प्राकृतिक नियम का अभिप्राय मध्यकालीन ईश्वरीय सर्वशक्ति विधि से है। मतलब लॉक कहता है दुनिया बहुत अच्छी थी, लोगों में बहुत प्यार था, लोग अच्छे से रह रहे थे, किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं थी, लॉक दुनिया को बहुत बढ़िया मानता है। प्राकृतिक विधि का अभिप्राय ईश्वर द्वारा निर्मित नियमों की समूची सृष्टि संचालित थी, ठीक है। व्यक्ति बुद्धिमान होने के कारण ईश्वरीय नियमों का ज्ञान प्राप्त करके अपने जीवन का संचालन करता है, ये लॉक ने कहा है। कहा है कि जो मानव है वो ऐसे ज्ञान को प्राप्त करता है जो कि ईश्वर ने द्वारा उसे शक्ति दी गई है, तो व्यक्ति बुद्धिमान है और ईश्वरीय नियमों का ज्ञान प्राप्त करके अपने जीवन का संचालन करता है। जॉन लॉक बड़ा अच्छा मानता है आदमी को, कहता है कि आदमी को भगवान ने शक्ति दी है और भगवान के माध्यम से, ईश्वरीय नियमों के माध्यम से व्यक्ति खुद को संचालित करता है। तो जॉन लॉक इन सारी चीजों को बड़ी अच्छी मानता है, किसी भी चीज को खराब नहीं मानता। तो आप ये कह सकते हैं बड़ा अच्छा एस्पेक्ट है ये। अगला तो चलिए, विद्रोह या क्रांति का अधिकार। देखो संपत्ति के बारे में आपको मैं बता चुका हूं। लॉक कहता है कि संपत्ति, जीवन और स्वतंत्रता ये आदमी को मिले हुए हैं, इन्हें कोई त्याग नहीं सकता। तो लॉक कहता है कि व्यक्ति का जीवन, स्वास्थ्य और संपत्ति रक्षा मौलिक उद्देश्यों की पूर्ति न करके राज्य के विरुद्ध कदम उठाए जाना स्वाभाविक है। लॉक कहता है कि अगर कोई व्यक्ति क्रांति कर सकता है, राज्य के विरुद्ध आप क्रांति कर सकते हो, कब? जब राज्य आपकी स्वतंत्रता, आपके संपत्ति या आपके जीवन के अधिकार की रक्षा करने में असमर्थ होगा, तब व्यक्ति क्रांति कर सकता है। तो लॉक क्रांति को अच्छा मानता है और इसी बात को लेकर लॉक ने इंग्लैंड की गौरवशाली क्रांति को अच्छा माना था। लॉक की दृष्टि में व्यवस्थापिका राज्य का सर्वोत्तम अंग है जो कानून का निर्माण करती है। कार्यपालिका उसके अधीन है, पर यदि व्यवस्थापिका स्वेच्छाचारी आचरण करने लगे तो जनता को अधिकार उसे नष्ट कर दे या बदल दे। इसका मतलब क्या हुआ? लॉक कहता है क्रांति का दूसरा कारण क्या होगा? लॉक कहता है क्रांति की जा सकती है, राज्य का निर्माण हुआ, राज्य के तीन अंग हैं, कार्यपालिका, न्यायपालिका, व्यवस्थापिका। व्यवस्थापिका कानून का निर्माण करती है। लॉक कहता है कि अगर व्यवस्थापिका इस प्रकार के नियम बनाने लगे जो कि व्यवस्थापिका को अलग दिशा में ले जाए, तो लोग उसके खिलाफ आंदोलन कर सकते हैं। लॉक कहता है सरकार तभी भंग हो सकती है जब कानून निर्माण की शक्ति उस संस्था से हट जाती है। लॉक कहता है कि सरकार के खिलाफ तब भी आंदोलन हो सकता है जब कानून निर्माण की शक्ति उस संस्था से हट जाए। तो लॉक के कई सारे एस्पेक्ट हैं, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि कानून निर्माण कौन करती है? संस्था व्यवस्थापिका करती है, और व्यवस्थापिका से आपने कानून निर्माण की शक्ति को हटा लिया तो लोग कहते हैं तब भी तब भी पॉसिबिलिटी है कि आपके यहाँ आंदोलन हो सकता है। लोग तब भी आंदोलन के चांसेस को मानता है। तो जॉन लॉक के एस्पेक्ट है, आप इनको देख सकते हैं। जब कार्यपालिका व्यवस्थापिका उसका प्रयोग ट्रस्ट की शर्तों के विपरीत करते हैं, किंतु विद्रोह करने से इस अधिकार का प्रतिबंध है। देखो, जब कार्यपालिका को कार्य करना दिया गया है और व्यवस्थापिका को कानून का निर्माण, उसका प्रयोग ट्रस्ट की शर्तों के विपरीत करते हैं, किंतु विद्रोह करने पर इसका अधिकार पर प्रतिबंध है, तब भी आप कह सकते हैं कि तब भी देखो कार्यपालिका और व्यवस्थापिका के कार्य अलग अलग बटे हुए हैं। तो अगर कार्यपालिका अपने नियमों का पालन ना करे, व्यवस्थापिका अपने नियमों का पालन ना करे, तब भी विद्रोह हो सकता है। प्रथम, जब स्थिति गंभीर हो जाए अथवा जब तक शासक अपने कर्तव्यों का पालन करता रहे, तब तक जनता को अपनी शक्ति का प्रयोग नहीं करना चाहिए।
ठीक है, इस सिचुएशन में आपको क्रांति नहीं करनी चाहिए। देखो दो सिचुएशन है, जब कार्यपालिका व्यवस्थापिका उसका प्रयोग ट्रस्ट की शर्तों के विपरीत करते हैं किंतु विद्रोह करने के इसके अधिकार पर प्रतिबंध है। यानी अगर कार्यपालिका, ये अलग चीज है, कार्यपालिका और न्याय, कार्यपालिका व्यवस्थापिका अपने नियमों का पालन, ट्रस्ट, ट्रस्ट का मतलब है कि जो एग्रीमेंट बना उसके विपरीत करते तब भी आपको प्रतिबंध, तब भी आपको आंदोलन नहीं करना है। जब स्थिति गंभीर हो जाए अथवा जब शासक अपने कर्तव्यों का पालन करता रहे, जब जनता को अपनी शक्ति का प्रयोग नहीं करना चाहिए। यानी शासक देखो अपने कर्तव्यों का शासन पालन कर रहा है, वो हर चीज कर रहा है जो उसे करनी चाहिए, तब भी जनता को किसी लेवल पे जो है क्रांति नहीं करनी चाहिए। केवल बहुसंख्यक लोगों को ही सरकार लौटने का अधिकार है, ऐसा नहीं है। कहता है कि ऐसा नहीं करना चाहिए कि बहुसंख्यक लोग ही सरकार को बदल दें। जॉन किसी शासन सिद्धांत का नहीं बल्कि क्रांति के सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। और क्रांति के सिद्धांत को इसने प्रतिपादित इसीलिए किया है क्योंकि जॉन लॉक के समय पे क्रांति हुई थी। जॉन लॉक जब पैदा हुआ उसके बाद ही क्रांति हुई इंग्लैंड की, तो क्रांति से निकला हुआ ये विचारक है, इसीलिए क्रांति को अच्छा मानता है। इसने इंग्लैंड की गौरवशाली क्रांति को अच्छा माना, तो जॉन लॉक ने इसको सपोर्ट किया, सपोर्ट किया तो अच्छा विचारक है, इसीलिए आप इन चीजों को कह सकते हैं कि ये चीजें अच्छी मानी जाती है, खराब नहीं मानी जाती। जॉन लॉक ने इन सारी चीजों को सपोर्ट किया, अच्छा विचारक है, किसी प्रकार की कोई इसमें गुंजाइश नहीं है जानने मानने में। धार्मिक विचार, रिलीजियस व्यूज के बारे में अगर हम बात करें, धार्मिक विचार उनकी चार पत्रों लेटर्स कंसर्निंग टॉलरेंस में व्यक्त है। जो जॉन लॉक के धार्मिक विचार हैं कि जॉन लॉक धर्म के बारे में क्या सोचता है, अलग ही टॉपिक है, अलग ही टॉपिक है कि जॉन लॉक के धार्मिक विचार क्या हैं। ये अलग ही टॉपिक है कि जॉन लॉक के धार्मिक विचार क्या हैं, ठीक है। तो लेटर्स कंसर्निंग टॉलरेंस में व्यक्त है, वे धार्मिक सहिष्णुता में विश्वास करते हैं यदि इसके द्वारा शिवम का विकास होता हो, किंतु नास्तिकवाद के समर्थक न थे। शिवम का मतलब है स्वयं का। देखो जॉन लॉक जो व्यक्तिवादी विचारक है, जो आदमी को अधिक इंपॉर्टेंस देता है, तो जॉन लॉक जो धर्म को खराब नहीं मानता, वो कहता है धर्म बहुत अच्छी चीज है लेकिन इससे व्यक्ति का विकास होता हो। जॉन लॉक कहता है धर्म बहुत अच्छी चीज है, धर्म बहुत बढ़िया चीज है, लेकिन धर्म तभी अच्छा है इससे व्यक्ति का विकास होता हो। वो धर्म को तभी अच्छा मानता है इससे व्यक्ति का विकास होता है। व्यक्ति का विकास नहीं होता धर्म को अच्छा जॉन लॉक बिल्कुल नहीं मानता। व्यक्ति के विकास पर आधारित धर्म को जॉन लॉक हमेशा अच्छा मानता है। यह आपका अगला पॉइंट हो जाता है। शिक्षा पर विचार, अगर आप एजुकेशन की बात करोगे, शिक्षा पर क्या क्या विचार हैं जॉन लॉक के, तो धर्म पर जॉन लॉक अच्छा मानता है लेकिन व्यक्ति का विकास करे। शिक्षा पर उनके विचार थॉट्स ऑन एजुकेशन नाम की किताब है, इन किताबों के नाम याद रखना, हमने बगल में फोटोज भी दिए जिससे कि आपको याद रहे। उनके उपयोगितावादी दृष्टिकोण से शिक्षा का उद्देश्य बुद्धि चरित्र का विकास है और उसके साथ ही एक स्वस्थ शरीर का निर्माण भी है।
जॉन लॉक कहता है कि देखो, शिक्षा से आदमी का बुद्धि और चरित्र का विकास होता है और अच्छे शरीर का निर्माण होता है। बच्चों को शिक्षा देते समय उनके आनंद का भी ध्यान रखना चाहिए। अध्यापक में पंडित्य की अपेक्षा बुद्धि का अधिक आवश्यकता है। जॉन लॉक कहता है कि एजुकेशन एक एम्पावरमेंट करने के लिए अच्छी चीज है, यानी अगर शिक्षा होगी तो आदमी का ज्ञान का विकास होगा। देखो, जो भी व्यक्तिवादी उदारवादी विचारक है उनका ये मानना होता है कि एजुकेशन इंसान के ज्ञान के लिए बहुत अच्छी है। कोई भी शिक्षा को खराब नहीं मानता, एजुकेशन को किसी विचारक ने खराब माना ही नहीं है। चरित्र का विकास होता है, व्यक्ति का विकास होता है, लेकिन वो कहता है कि आनंद को इंपॉर्टेंस रखता है। तो उपयोगितावाद का सिद्धांत लगता है। जो जॉन लॉक का शिक्षा का सिद्धांत है उसमें आपको उपयोगितावाद का विचार दिखेगा। जॉन लॉक का जो आइडिया ऑफ एजुकेशन है, शिक्षा का जो विचार है, उसमें आपको उपयोगितावाद दिखेगा। ये लोगो हटा लेता हूं मैं, ये लोगों से आपको नजर नहीं आ रहा है। ये लोगो ही इन लोगों को पहले भी हटा देना चाहिए था, लोगो नजर आता है तो ये लोगो हटा दिया करो यार, ये लोगों से दिखता नहीं बच्चों को, ठीक है। तो ये उपयोगितावाद के ऊपर विश्वास करता है। तो जॉन लॉक का जो शिक्षा का विचार है उपयोगितावाद पर आधारित है। कहता है ऐसे उपयोगितावाद ज्यादा है, उपयोगिता के तौर पर शिक्षा लेनी चाहिए। व्यक्तिवाद, तो जॉन लॉक तो है ही व्यक्तिवादी। विचारकों का कथन है कि लॉक की व्यवस्था में हर वस्तु व्यक्ति के चारों तरफ चक्कर काटती है, इसीलिए जॉन लॉक व्यक्तिवादी है, क्योंकि वो हर आदमी को बहुत महत्व देता है, व्यक्ति उसके लिए भगवान से कम नहीं है। तो व्यक्तिवादी विचारक है। प्रत्येक वस्तु इस प्रकार सजाकर रखा गया कि व्यक्ति की संप्रभुता सुरक्षित रहे। वो कहता है कि आदमी की संप्रभुता गुरु खराब नहीं होनी चाहिए। वो राज्य को सेकेंडरी मानता है, सत्ता को सेकेंडरी मानता है। वो कहता है आदमी के लिए सब कुछ है, आदमी से, से कुछ नहीं, सब कुछ आदमी के लिए किया गया, व्यक्ति is the most important element. तो व्यक्ति को अधिक महत्व देता है। लॉक ने जिस राजनीतिक व्यवस्था की कल्पना की उसका केंद्र बिंदु व्यक्ति है, परंतु उस व्यक्ति की प्रभुता का प्रतिपादन नहीं किया गया। देखो, वो व्यक्ति को प्रभुत्व का प्रतिपादन नहीं किया, यानी व्यक्ति को भगवान नहीं मानता। वो कहता है कि व्यक्ति के लिए सारी चीजें हैं, राज्य का निर्माण व्यक्ति के लिए होगा, सब कुछ व्यक्ति के लिए बनेगा, लेकिन व्यक्ति भगवान तो नहीं है। प्रभुत्व को नहीं मानता, लेकिन व्यक्ति के लिए सारी व्यवस्थाओं की बात करता है। राज्य का निर्माण व्यक्ति के लिए, कानून का निर्माण व्यक्ति के लिए, शासन व्यक्ति के लिए, सब कुछ व्यक्ति के लिए होगा। व्यक्तिवादी विचारक है, व्यक्तिवादी विचारक है तो व्यक्ति की बात ज्यादा करता है, ठीक है, लेकिन व्यक्ति की सर्वोच्च संस्था को स्वीकार नहीं करता। लॉक जीवन में स्वतंत्रता, संपत्ति रक्षा के लिए अधिकार के प्रत्येक व्यक्ति को देता है, वो मैंने आपको पढ़ा दिया। व्यक्ति जन्मसिद्ध स्वाभाविक प्राकृतिक अधिकार समझता है, ये मैंने आपको बता दिया। आधुनिक मत व्यक्ति के पास कुछ भी है वो समाज से प्रदत्त है। व्यक्ति की नैतिक चेतना न्याय अन्याय की भावना प्रकृति से प्राप्त है। देखो, कुछ लोग कहते हैं कि व्यक्ति जो है वो चेतना उसकी खराब है, न्याय करता है अन्याय करता है, ऐसी भावना है। तो लोग कहता है कि देखो, व्यक्ति को जो चेतना है ना, न्याय अन्याय, ये सब भावनाएं प्रकृति से प्राप्त है, यानी उसको नेचर ने सब कुछ दिया हुआ है। प्रकृति के द्वारा प्रदत्त चीजें सभी जॉन लॉक कहता है कि व्यक्ति को प्रोवाइडेड है। तो कहता है कि प्रकृति की चीजें व्यक्ति को प्राप्त है।
मुकेश, ठीक है भाई, यहाँ तक की बात समझ में आ गई। तो व्यक्ति की चेतना न्याय अन्याय की भावना प्रकृति से प्राप्त है। ये कहता है प्रकृति के द्वारा सब कुछ then है, एवरीथिंग is product प्रकृति। मानवीय चेतना का निर्माण सामाजिक वातावरण में होता है और समाज में से ही नैतिक भावना मिलती है। ठीक है, ये लॉक कहता है। तो लॉक के अनुसार राज्य का प्रादुर्भाव व्यक्ति के प्राकृतिक अधिकारों की रक्षा के लिए होता है। वो कहता है कि व्यक्ति के प्राकृतिक अधिकारों की रक्षा के लिए राज्य बना है, तो वो राज्य को प्रकृति व्यक्ति से मानता है। ठीक है, इस बात को समझ लो, इसमें कोई बड़ी चीज नहीं है, कोई बड़ा एलिमेंट नहीं है, आप सब समझ चुके होंगे, आप चीजों को जान चुके होंगे। ठीक है, इसकी जरूरत नहीं है, पढ़ा चुका। लॉक के विचारों की आलोचना कौन करता है, इसको एक बार देख लो। देखो, लॉक ने बार बार मूल समझौता ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट का प्रयोग किया है, परंतु उसने कहीं पर भी स्पष्ट नहीं किया कि मूल समझौता से उसका क्या तात्पर्य है। देखो, लॉक बार बार ये कहता है कि लोगों के बीच में समझौता हुआ, मूल समझौता हुआ कि राज्य ने व्यक्ति के साथ किस प्रकार से सरकार बनाई, राज्य किस प्रकार से बना, राज्य ने कैसे व्यक्तियों को अपने अंडर लिया, ये मूल समझौता हुआ। लेकिन ये कभी भी नहीं बोलता है कि मूल समझौता क्यों हुआ, ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट के बारे में कुछ बताता नहीं है, सिर्फ कहता है समझौता हुआ, तो इसकी आलोचना की जाती है। जो है सेवाइन जैसे विद्वानों ने कहा है कि लॉ के अनुसार दो समझौते होते हैं, प्रथम मूल समझौता प्राकृतिक अवस्था को समाप्त करके राज्य का निर्माण, और दूसरा समझौता सरकार की स्थापना की जाती है। ठीक है, तो ये लोग कहते हैं कि देखो लॉक ने दो प्रकार के समझौते की बात करता है। एक तो कहता है कि प्राकृतिक अवस्था बहुत बढ़िया थी, जब प्राकृतिक अवस्था बहुत बढ़िया थी तो फिर क्यों राज्य का निर्माण किया, और दूसरी में राज्य का निर्माण करके फिर जो है सरकार की स्थापना की जाती है। तो एक तरफ तो लॉक कहता है राज्य व्यक्ति के लिए बना और प्राकृतिक अवस्था बहुत बढ़िया थी, तो जब प्राकृतिक अवस्था बहुत बढ़िया थी तो फिर फिर क्यों बनाया? लॉक की पद्धति विश्लेषणात्मक है। तो फिर लॉक ने क्यों कहा जब प्राकृतिक अवस्था इतनी अच्छी थी तो फिर राज्य का निर्माण क्यों किया? जब आदमी इतना खुश रह रहा था तो राज्य का निर्माण क्यों किया? जब आदमी इतना बढ़िया था तो आदमी फिर क्यों स्वार्थ वाला व्यक्ति हो गया? आदमी को स्वार्थ वाला व्यक्ति नहीं होना चाहिए था ना। फिर ये बात लॉक के बारे में बुराई की जाती है। जब सब कुछ पहले बढ़िया था तो खराब कहाँ से हो गया, सब बढ़िया रहना चाहिए था। फिर लॉक के समझौता सुस्पष्ट तर्कसंगत नहीं है। ठीक है, लॉक के आधार पर सहमति को मानता है कि परंतु इतिहास में ऐसे राज्यों का उल्लेख मिलता है जो बल शक्ति के आधार पर नष्ट बने और नष्ट हुए। देखो लॉक कहता है कि ऐसा नहीं है, व्यक्ति बहुत अच्छा था, ठीक है, ऐतिहासिक, ऐतिहासिक भी इसका, ऐतिहासिक पद्धति को भी लॉक अपनाता है। ऐतिहासिक वर्णन और विश्लेषणात्मक पद्धति दोनों का लॉक ने प्रयोग किया। देखो लॉक कहता है कि ऐसा था कि व्यक्ति व्यक्तिवादी हो गए थे और व्यक्ति अच्छा था, लेकिन इतिहास को पढ़ोगे तो आपको मिलेगा कि जो बलशाली राजा थे उन्होंने शक्तिशाली राजाओं ने कमजोर राजाओं के ऊपर कब्जा जमा लिया, ऐसा कहा जाता है लॉक उसके बारे में। लॉक कहता है नहीं नहीं, बहुत सारी चीजें हैं जो आप समझ सकते हैं, आप जान सकते हैं। अगला, लॉक ने समझौते के सर्वसम्मति संपन्न कराया, परंतु दूसरी ओर बहुमत के शासन सिद्धांत का समर्थन करता है। लॉक के विचारों में विरोधाभास पाया जाता है। ठीक है, यानी कि एक तरफ तो लॉक ने कहा कि समझौता हुआ सर्वसम्मति से, लोगों ने आपस में कहा कि मिलकर हम ये काम करते हैं, फिर वो बहुमत के शासन को स्वीकार करता है, कहता है जिसका बहुमत हुआ उसने शासन किया। दोनों बातों में अंतर हो गया ना, समझो कैसे। ये दस आदमी है, लॉक कहता है कि दस के दस आदमियों ने मिला, मिलके बातचीत करी और समझौता किया, सबने आपसी समझौता, आपसी सहमति से, सर्वसम्मति से। फिर लॉक कहता है कि बहुमत का शासन, कहता है कि दस आदमी थे लेकिन दस में से जिसको ज्यादा लोग सपोर्ट करेंगे, किसी चीज को मान के चलो पांच आदमियों ने सपोर्ट किया, तो लॉक कहता है ये पांच बढ़िया है, ये पांच अच्छे हैं, ठीक है, तो ये पांच जो कहेंगे वो बात मानी जानी चाहिए। तो सर्वसंपत्ति और बहुमत के शासन विरोधाभास हो गया ना, या तो लोग इसको माने या लोग इसको माने, लोग दोनों को ही मान लेता है, तो लॉक का इस बात पर विरोध किया जाता है। लॉक ने प्राकृतिक अवस्था में जीवन, स्वतंत्रता, संपत्ति के अधिकारों को अच्छा माना है। ठीक है, लॉक की रचनाओं के बारे में बात करते हैं। An essay concerning human understanding, ये, ये दो तीन रचनाएं जो बहुत अच्छी हैं। Two treatise on the government बहुत बार एग्जाम में पूछी जाती है। ठीक है, an essay concerning human understanding बहुत बार पूछी जाती है, ये भी अच्छी है। ठीक है, इन दोनों को आप एक बार याद कर लो, बहुत बढ़िया है, आपके एग्जाम में पूछी जाती है। ठीक है बेटा, इन दोनों को एक बार आप याद कर लो, आपके एग्जाम में पूछी जाती है। क्लियर? चलिए अब बात करते हैं प्रैक्टिस के बारे में। जॉन लॉक ने किस सिद्धांत का समर्थन किया है? असीमित संप्रभुता, सीमित संप्रभुता। तो लॉक ने आपको क्या लिखा है? सीमित संप्रभुता ना, असीमित की तो बात लॉक कभी करता ही नहीं है, तो करेक्ट आंसर क्या होगा? बी होगा, सीमित संप्रभुता। अगला, जॉन लॉक की प्राकृतिक अवस्था को स्पष्ट प्राकृतिक अवस्था करने कहने वाले विचारक कौन है? जिसने कहा कि जॉन लॉक ने प्राकृतिक अवस्था को स्पष्ट प्राकृतिक अवस्था, बहुत अच्छी, बहुत बढ़िया, तो ये मैफरसन ने कहा है कि जॉन लॉक की व्यवस्था बहुत बढ़िया है, ये मैफरसन का विचार है। ठीक है, क्लियर है सर जी। लॉक के अनुसार प्राकृतिक अवस्था में मनुष्य कितने प्राकृतिक अधिकार प्राप्त थे? तो प्राकृतिक अधिकार तीन थे। लॉक कहता है बार बार, क्या क्या कहता है? संपत्ति का अधिकार प्राप्त था, संपत्ति का, स्वतंत्रता का और जीवन का, तीन। संपत्ति, लिबर्टी, प्रॉपर्टी और राइट टू लाइफ, तीन बस। तो तीन ही के बारे में बात करता है, तीन करेक्ट आंसर होगा। जॉन लॉक ने प्राकृतिक अधिकारों की आलोचना करते हुए किस, किसने कहा कि प्राकृतिक अधिकार बकवास है? जॉन लॉक के प्राकृतिक अधिकारों की आलोचना करते हुए किसने कहा कि प्राकृतिक अधिकार बकवास है? किसने कहा कि प्राकृतिक अधिकार बकवास है? बेंथम, सेवायन, मैकफरसन में से कोई नहीं। प्राकृतिक अधिकारों की आलोचना करने वाला मेरे अकॉर्डिंग तो सेवायन था। सेवायन ने इसका बहुत बड़ा विरोध किया है, बेंथम ने भी किया है। बेंथम आगे पढ़ोगे बेंथम के बारे में, ठीक है। चलिए अगला विचारक। लॉक के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? लॉक के अनुसार कौन सा कथन जो है वो सही नहीं है? देखो, राज्य के संवैधानिक राज्य होना चाहिए, ये तो सही है। सरकार के पास स्वविवेकी अधिकार होना चाहिए, ये भी सही है। ये एक सहनशील राज्य है, ये भी सही है। संपत्ति का अधिकार नैसर्गिक अधिकार नहीं है, तो इसको तो मानता है ना लॉक, कहता है संपत्ति का अधिकार नैसर्गिक अधिकार है, व्यक्ति को जीवन से प्राप्त होती है। तो चार नंबर गलत हो गया, ये उत्तर है इसका डी, चार नंबर आपका गलत हो गया, ठीक है। संपत्ति के अधिकार को नैसर्गिक अधिकार मानता है ना जॉन लॉक, कहता है व्यक्ति को जीवन से प्राप्त होती है, तो नैसर्गिक अधिकार की बात करता है, सही नहीं पूछ रहा है, तो यही आंसर हो गया आपका डी। अगला ऑप्शन क्या है? जॉन लॉक ने अपनी पुस्तक two treatise of civil government किस खंड में राजा के देवी अधिकारों पर पदाधिकारियों का खंडन किया है? क्या राजा को कोई देवी अधिकार प्राप्त नहीं है, राजा सब बकवास करता है, तो ये कौन से खंड में कहा है पता नहीं भाई, प्रथम खंड में कहा है। ये क्वेश्चन यूजीसी नेट में पूछा गया, एक बार देख लेना, अच्छे प्रश्न है, एग्जाम में बनते हैं। जॉन लॉक के अनुसार मानव स्वभाव के बारे में कौन सा वक्तव्य सही नहीं है, गलत है? देखो, मनुष्य परोपकारी प्राणी है लॉक कहता है, मनुष्य कर्तव्य परोपकार मानता है कहता है, मनुष्य नैतिक प्राणी कहता है, मनुष्य कोरा जंगली पशु है, ये लॉक नहीं हॉब्स कहता है। ये तो गलत है ना। वो मनुष्य को बहुत अच्छा मानता है, मनुष्य उसके अकॉर्डिंग भगवान के लेवल पे है, तो मनुष्य को हमेशा अच्छा मानता है जॉन लॉक। अगला, लॉक के राजनीतिक चिंतन की राजनीतिक विज्ञान को सर्वश्रेष्ठ then है। क्रांति को उसने बहुत अच्छा माना है, क्रांति उसकी देन है, क्रांति को अच्छा मानता है लॉक। जनसहमति सर्वश्रेष्ठ देन, जॉन लॉक की राजनीतिक चिंतन में राजनीति विज्ञान को सर्वश्रेष्ठ देन, जनसहमति भी है, सही है। जनसहमति क्रांति दोनों को अच्छा मानता है, संप्रभुता को पूर्ण स्वीकार नहीं करता, तो जनसहमति ज्यादा अच्छा है क्योंकि कहता है जनसहमति होगी जिस चीज में वो अच्छी है, जनसहमति करेक्ट आंसर होगा इसका। जॉन लॉक के राजनीतिक चिंतन में राजनीतिक विज्ञान का सर्वश्रेष्ठ देन क्या है? तो जनसहमति है, जनसहमति, ठीक है। अगला, जॉन लॉक के सामाजिक समझौते के बारे में कौन सा कथन असत्य है? असत्य कथन। दो प्रकार के सामाजिक समझौते बताता है, नहीं, ये तो और लोगों ने बताए। पहला समझौता स्थायी, दूसरा अस्थायी, ये भी गलत है।
असत्य कथन कह रहा है, असत्य कथन मतलब बाकी सब सत्य है। दो प्रकार के हैं, ठीक है। पहला समझौता, दूसरा समझौता अस्थायी, ये भी ठीक है। सामाजिक समझौता उसकी पुस्तक टू ट्रीटीज में है, क्लियर है। राजनीतिक समाज में प्रवेश करते समय प्राकृतिक अधिकारों को त्याग करते, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जॉन लॉक कहता है प्राकृतिक अधिकारों का त्याग तो कभी करना ही नहीं है। और राजनीतिक अधिकार में प्रवेश करने की बात करता है, लेकिन प्राकृतिक अधिकारों के त्याग करने की जॉन लॉक कभी बात नहीं करता। तो ये कह सकते हैं डी आपका हंड्रेड परसेंट जो है ये आपका गलत है। लेखकों पुस्तकों का निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? अब बताओ भाई करेक्ट आंसर क्या होगा? तो मैकियावेली की दी ईमेल तो नहीं है। बाकी देखो आपको जॉन लॉक पढ़ना है, मैकियावेली को आगे देखोगे। Two treatise on government John Locke की किताब है, तो किताबों को एक बार रट लेना। जॉन लॉक के बारे में यही है, आदमी को अच्छा मानता है, व्यक्तिवादी विचारक है। अगला मैं आपको इसके साथ विचारक पढ़ाऊंगा जिसमें आपको और चीजें मिल जाएंगी। तो ये आपका जॉन लॉक का पूरा का पूरा चैप्टर खत्म हो गया, ठीक है, जॉन लॉक। तो ये किताबें इसकी एक बार देख लेना, कभी-कभी डेट भी पूछ लेती है कि इनको एक बार क्रम से लगाएं। तो जॉन लॉक की सबसे पहली जो फेमस किताब है की किताबें पूछी जाती है, टू ट्रेटीज ऑन गवर्नमेंट सबसे इंपॉर्टेंट है, लेटर कंसर्निंग टॉलरेशन इंपॉर्टेंट है, then essay concerning over understanding important है, द की इंपॉर्टेंट है तीन किताबें इसकी, सतासी की, नवासी की और नवासी की, तीनों को क्रम से लगवाता है, तो क्रम से आप लगा दोगे मेरे अकॉर्डिंग तो ठीक है, तो क्रम से लगवाएगा तो याद कर लेना। चलो फिर और कोई डाउट तो बताओ। चलो भाई bye bye, thank you. John Locke खत्म हो गया आपका चैप्टर, क्या हुआ?